Hey guys, very good morning to all of you. स्वागत है आपका adda247 IAS PCS के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। I hope कि मेरी आवाज़ आपके पास में ठीक तरीके से पहुंच पा रही होगी और आप लोग मुझे ठीक तरीके से सुन भी पा रहे होंगे। अगर हाँ तो एक बार मुझे इन्फॉर्म कर दीजिए ताकि इस कक्षा को, इस क्लास को हम लोग स्टार्ट कर सकें। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि टाइम बहुत सारा हो गया है, क्लास डिले हो चुकी है हमारी because of raining, मतलब बारिश जो थी वो यहाँ पर हो रही है बाकायदा कंटिन्यूस कल रात से ही, और इसीलिए क्लास जो है वो थोड़ी सी हमारी डिले भी हो गई। तो एक बार अगर मेरी आवाज़ आपके पास में आ रही है तो मेरी तरफ से आप सबको बहुत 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 शुभ प्रभात। जल्दी से मुझे बता दीजिए कि क्या मेरी आवाज़ आपके पास में आ रही है या नहीं। Varsha Chauhan good morning, Manoj Kumar good morning. चलिए, सर का ईपीएफ का एग्जाम है, अनुप्रिया पूछ रही है, तो बता दीजिए सबका है या नहीं, ठीक है। सो जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, अच्छा सबसे बड़ी बात क्या है यहाँ पर कि ये आज ये जो क्लास है ये दो प्लेटफॉर्म पर है। एक हमारा प्लेटफॉर्म है जो adda247 IAS है और एक दूसरा जो है adda247 IAS PCS है। दोनों पे ये क्लास बाकायदा पैरेलल चल रही है। तो जितने भी लोग मेरे साथ में यहाँ पर जुड़े हुए हैं, ध्यान रखें आप, आपका कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी है, आप मुझे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। और जैसा कि मैं आपसे वादा करता हूं कि हमेशा आपको कुछ नए बेहतरीन इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के क्वेश्चन या मॉडर्न इंडियन, मॉडर्न जो इंडियन हिस्ट्री है उसके क्वेश्चन जो हैं वो मैं यहाँ पर लाता हूँ, और उसी तरीके से आज भी ये सारे क्वेश्चन आपके सामने मैं प्रस्तुत करने वाला हूँ। इसके साथ साथ में एक नई बात यहां पर यह भी है कि यहां पर मैं आपके साथ में जो आ, सोशल सिक्योरिटी की स्कीम्स हैं वो स्कीम्स भी लेके आया हूं और कुछ क्वेश्चंस हैं वो भी इसमें इंक्लूड है। तो वो सारी की सारी चीजें आपके साथ में इंक्लूड है और आने वाला टाइम जो है वो अब हमारा है, यानी कि अब ये क्लास जब तक चलेगी जब तक कि हमारे क्वेश्चन जो है वो समाप्त नहीं हो जाते। तो अपनी जो <clears throat> सीट बेल्ट है उसको बांध लीजिए, कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, क्योंकि अब हम लोग यहां से लैंड करने वाले हैं और सवारी अपने सामान की स्वयं जिम्मेदार है। इस बात का भी आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। तो इसी बात के साथ में चलिए सफर को स्टार्ट करते हैं। लेकिन हाँ, सबसे पहले एक मोटिवेशनल कोट के साथ में हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज का जो कोट है वो है, अगर तुम चलने के लिए तैयार हो तो मंजिल तुम्हारे सामने झुकने के लिए तैयार हो जाएगी। और ये फाइल जो थी ये मैंने कल रात को, मतलब कल रात को आज सुबह तक मैंने बनाया है इसको, सुबह पांच बजे तक, साढ़े पांच बजे तक। और देखिए कि आज वो बात सच भी हो गई। क्या लिखा है इसमें? अगर तुम चलने के लिए तैयार हो तो मंजिल तुम्हारे सामने झुकने के लिए तैयार हो जाएगी। मैं घर से निकला, बारिश बाहर थी, मन में आया कि यार चलो छोड़ देते हैं, लेकिन जैसे ही मैंने कमेंट सेक्शन देखा बहुत सारे बच्चे मेरा इंतजार कर रहे थे, बहुत सारे बच्चे मेरा इंतजार कर रहे थे। और फिर मैंने बोला कि नहीं यार, ऑफिस तो अपन को पहुंचना होगा, क्लास तो अपन को लेनी ही होगी। तो इसी तरीके से आप लोग भी अपनी क्लास में हमेशा से इसी तरीके से डेडिकेटेड रहिए, अपने टारगेट के लिए इसी तरीके से डेडिकेटेड रहिए। कोई भी लक्ष्य आपसे बड़ा नहीं, जीता वही जो डरा नहीं। बस इतनी सी बात अपने दिमाग में बैठा लीजिए और चलिए इसी बात के साथ में आज का सफर मैं कर देता हूं स्टार्ट आपके साथ में, ठीक है। चलिए, very good morning Pranjali Verma, Vijma Devi, Rekha Yadav, Anupriya, Mamta Chaudhary, Pushpendra Kumar official blog, IS dream, Ramsundar Singh, Sagar Tomar, Mamta Chaudhary, जितने भी लोग मेरे साथ में जुड़े हुए हैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं, यानी कि दीपेश कौशिक। ठीक है, चलिए सो कहानी को स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले, कहानी को स्टार्ट करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण चार पांच बातें मैं आपको बताऊंगा, जो बातें आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं। इस बातों को, इन बातों को भी आप लोग ध्यान रखेंगे। और वो क्या है, सबसे पहले आप सब लोगों को क्या करना है बच्चों, आप आज ही आप लोगों को adda247 की ऐप जो है वो इसको डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि इस ऐप में आपको बहुत सारे फीचर जो है वो अवेलेबल होने वाले हैं।
संडे है। अभी पानी पिला देता हूँ आपको यहीं से।
ठीक है, क्लियर। तो ये ऐप आप लोग जरूर डाउनलोड करें, इस बात का आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। ठीक है, चलिए अगली बात करें बच्चों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि स्पेशली हम लोग जब यूपीएससी की तैयारी करते हैं या स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं तो एनसीईआरटी एक आपका आधार होता है, आपकी तैयारी का एक बेस होता है। इसीलिए यहां पर adda247 स्पेशली आपके लिए नया बैच लेके आया है और वो है प्रारंभ बैच, जिसमें हम लोग यहां पर एनसीईआरटी की आपके जो लाइव बैचेस होते हैं, फाउंडेशन लाइव बैचेस जो है वो आपको यहां पर अवेलेबल करा रहे हैं। तो आप लोग 19 जुलाई से हमारे साथ में इस एनसीईआरटी बैच में जुड़ सकते हैं, जिसमें इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स आपको यहां पर एनसीईआरटी की बारीकियों से अवगत कराएंगे। तो आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस प्रारंभ बैच में। ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है जब आप तैयारी करते हैं यूपीएससी की और इसके साथ साथ में स्टेट पीसीएस की। इस बात का भी आप लोग को यहां पर ध्यान रखना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आप लोग जानते हैं कि स्टेट पीसीएस के लिए हम लोगों ने यहां पर बॉस जो बैच है वो लेके आए हैं। बॉस का मतलब क्या है यहां पर, बैच ऑफ श्योर सिलेक्शन, यानी कि आपका सिलेक्शन जो है उसके प्रतिबद्ध के लिए, उसके उसको 100% कराने के लिए मैं और पूरी टीम यहां पर तैयार है आपके साथ में। तो अभी तक अगर आपने एनरोल नहीं किया है, 3 जुलाई से नए हमारे जो फाउंडेशन बैच हैं वो स्टार्ट होने वाले हैं। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, झारखंड, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हर एक राज्य के लिए लगभग 9 राज्यों के हमने यहाँ पर बैचेस जो है वो 3 जुलाई से हम लोग लॉन्च कर रहे हैं। तो आप लोग यहाँ पर जुड़ सकते हैं। और क्वालिटी तो आप लोगों ने देखी है कि किस तरीके से डेडिकेटेड है अपने टारगेट के लिए हर एक फैकल्टी मेंबर। तो आप यहां पर भी अपने आप को क्या कर सकते हैं, इनरोल कर सकते हैं। और अब बात आती है इन बैचेस की, तो आप लोग जान सकते हैं यहां पर योद्धा बैच स्पेशली यूपी के लिए और महाबोधि बैच है बिहार के लिए। इसी तरीके से विदिशा बैच जो है वो है मध्य प्रदेश के लिए और सुल्तान बैच है हरियाणा के लिए। इस बात का भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। आफ्टर दैट आप लोग जानते हैं कि यूपीएससी हर एक अभ्यर्थी का सपना होता है कि वो एसडीएम बने, डीएम बने, IPS बने, और इसीलिए हिंदी मीडियम में परिणाम बैच और इंग्लिश मीडियम में यहां पर रॉब बैच जो है वो लॉन्च कर दिया है। तो आप लोग इसमें भी अपने आप को एनरोल कर सकते हैं। और हां, adda247 की टीम के बारे में तो कुछ भी आपको बताने की जरूरत है ही नहीं, इस बात का भी आप लोग यहां पर विशेष रूप से ध्यान रखें। और इन सारी चीजों के लिए आपको जो करना है और वो क्या है, वो है यहां पर इसकी बात माननी है। और वो बात क्या है, वो है कोड। और वो कोड क्या है, वाई फाइव एट फोर। कितना है, वाई फाइव एट फोर कोड जो है वो आपको यहां पर यूज करना है। और जब आपको इसको यूज करेंगे तो इसमें आपको कुछ फीचर्स मिलेंगे। क्या मिलेंगे? सबसे पहली बात तो भाई साहब दो साल की वैधता है। कितने साल की? दो साल की, यानी कि दो साल तक आपका बैच रहेगा। और अगर आप इसको ऐप से परचेज करते हैं तो यहां पर आपको अठहत्तर परसेंट तक का डिस्काउंट जो है वो भी अवेलेबल हो जाएगा। तो ये आप लोग जब भी किसी कोर्स को परचेज करें तो वहां पर कोड जो आपको यूज करना है वो कौन सा है, वो है वाई फाइव एट फोर। इस बात को आप लोग ध्यान रखना है। इसी बात के साथ में अगर मान लीजिए आप जुड़ना चाहते हैं मेरे साथ में और उस क्लास की फ्री पीडीएफ आप प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और वहां पर आप सर्च करेंगे दीपेश सर, वहां पर आपको अवेलेबल हो जाएंगे। तो इस पूरी क्लास की पीडीएफ जो है वो आपको अवेलेबल हो जाएगी। तो अगर अभी तक आप लोग नहीं जुड़े हैं तो आप मेरे साथ जुड़ जाइए, दीपेश सर सर्च कर लीजिए, मैं आपको टेलीग्राम पर मिल जाऊंगा, वहां इस क्लास की आपको फ्री पीडीएफ जो है वो अवेलेबल हो जाएगी। तो इस बात का भी आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखें। तो ये तो हुई पूरी बातें हमारी कहानी। अब आती है बात यहां पर हमारे क्वेश्चंस की। तो कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस आपके सामने आने वाले हैं, तो चलिए मेरे साथ में सफर को स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। इस क्वेश्चन को आप पढ़ेंगे और क्वेश्चन को पढ़ने के बाद में ध्यान रखिएगा, क्वेश्चंस जो है वो बायलैंग्वेज है, यानी कि दोनों भाषाओं में आपके सामने प्रस्तुत किए हैं ताकि हिंदी और इंग्लिश किसी भी माध्यम के अभ्यर्थी को परेशानी ना हो। ठीक है, तो हमारे पास इस क्लास में दो सेक्शन है। पहला सेक्शन जो है वो कौन सा है, वो है इंडियन नेशनल मूवमेंट का, और दूसरा जो है सेक्शन वो कौन सा है, तो आपको आंसर देना है, वो है आपके पास में जो सोशल सिक्योरिटी की स्कीम्स है, यानी कि सामाजिक सुरक्षा की जो योजनाएं हैं उसके बारे में भी हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं। तो पहले इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं जो आपका जो फ्रीडम मूवमेंट ऑफ इंडिया था उसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, यहां तक की बात यस और नो जल्दी से मुझे बताओ, क्या यहां तक की बातें सबको क्लियर हो गई हैं? कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम किसी को भी किसी भी प्रकार की? यस और no? Everything is good, everything is fine, yes और नो जल्दी से मुझे बता दो। चले क्लास को स्टार्ट करें, आप सबकी आज्ञा है हाँ या ना? चलिए sir, this video for UPSC IAS exam, yes exactly, absolutely, obviously, ठीक है ना, यूपीएससी के लिए। चलिए तो गाइस पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। क्वेश्चन को आप लोगों को पढ़ना है और मुझे आंसर देना है कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। दोनों भाषाओं में है, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में मैंने इसको यहां पर प्रस्तुत कर रखा है। ठीक है, सुनो जरा, क्या कह रहा है ये? सबसे पहले बात कर रहा है यहां पर कांग्रेस की, ठीक है। डफरिन ने कांग्रेस को देशद्रोह की फैक्ट्री कहा था, पहली बात तो ये। और दूसरा, अधिकारियों ने कांग्रेस के प्रचार का मुकाबला करने के लिए सर सैयद अहमद खान और बनारस के राजा शिव प्रसाद सिंह जैसे प्रतिक्रियावादी तत्वों को यूनाइटेड इंडियन पैट्रियाटिक एसोसिएशन का आयोजन करने के लिए प्रोत्साहित किया था। यह आपसे यहां पर पूछा गया है, यह आपसे यहां पर क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है और आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों सही या दोनों गलत, ये आपको आंसर यहां पर दे देना है, ठीक है, क्लियर। चलिए, तो ये पहली बात थी, ये स्पेशली हिंदी मीडियम के लिए है। और अगर हम बात करें यहां पर इंग्लिश मीडियम में, तो बेटा ध्यान रखना, Dufferin called the Congress a factory of sedition, ठीक है, and the official encourage reactionary elements like Sir Syed Ahmad Khan and Raja Shiv Prasad Singh of Banaras to organise the United Indian Patriotic Association to counter Congress propaganda. So अब मुझे बताइए कि यहां पर राइट आंसर जो है वो क्या होना चाहिए, करेक्ट आंसर जो है वो क्या होना चाहिए, ठीक है। ध्यान रखिएगा, जब भी हम यहां पर कांग्रेस की बात करते हैं तो बेटा ध्यान रखिएगा, कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी, आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को। और इस टाइम पर जो भारत के वायसराय हैं उनका नाम क्या है, उनका नाम है लॉर्ड डफरिन। इन्हीं के टाइम पर एलन ऑक्टेव ह्यूम के द्वारा कांग्रेस की स्थापना की गई थी। इस बात को आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं, समझते हैं। और उन्होंने यहां पर क्या कहा है, अ फैक्ट्री ऑफ सिडिशन, यानी कि देशद्रोहियों की फैक्ट्री कहा है। और इसी के साथ साथ में उन्होंने यहां पर जो सर सैयद अहमद खान जो थे वो कांग्रेस के विरोधी थे, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और इसके साथ साथ में जो बनारस के राजा हैं जिनका नाम क्या है, राजा शिव प्रसाद सिंह, इनको भी यहां पर जो पैट्रियोटिक एसोसिएशन जो थी उसकी स्थापना करने के लिए यहां पर प्रोत्साहित किया था। यानी कि पहला स्टेटमेंट भी यहां पर क्या है, सही है, और दूसरा भी स्टेटमेंट यहां पर क्या है, सही है। और इसीलिए बेटा यहां पर राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, बोथ वन एंड टू, यानी कि एक और दो दोनों यहां पर क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। इस बात को भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, ये आपसे गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है बेटा। एक और दो यहां पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। मैं आपको बता देता हूं कि शायद आपको ऐसे प्रश्न ना तो किसी टेस्ट सीरीज में मिले होंगे, ऐसे प्रश्न जैसे मैंने डिजाइन किए, और ना ही आपने कहीं पर नेट पे सर्च किया होगा, ना ही किसी यूट्यूब सेशन में मिले होंगे। ऐसा मैं आपके साथ में यहां पर कमिटमेंट करता हूं, ठीक है। आओ जरा मेरे साथ, क्योंकि, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस हैं ये एनसीईआरटी, स्पेक्ट्रम, जो इंटरनेट होता है वो, और मेरे खुद के नोट्स, उन सारी चीजों को मिलाकर यहां पर बनाया गया है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आओ जरा दूसरा क्वेश्चन की बात करें। आईएनसी की बात की गई है बेटा। आईएनसी मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस, ओके।
मूलभूत सिद्धांतों और प्रमुख विश्वासियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है बेटा, विचार करना है। क्या विचार करना है? सुरक्षा वाल्व का सिद्धांत, षड्यंत्र सिद्धांत और तड़ित चालक सिद्धांत। ये तीन थ्योरी दी गई थी कांग्रेस की स्थापना के लिए और तीन उनको देने वाले भी हैं, जैसे कि लाला लाजपत राय, आरपी दत्त और जीके गोखले, यानी कि गोपाल कृष्ण गोखले। अब आपको यहां पर यह बताना है कि इसमें से कौन सा आंसर जो है वो सही है। What will be the correct answer of this particular question. इस क्वेश्चन का यहां पर राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, जल्दी से मुझे बता दो फटाफट से। गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी, ध्यान रखना बेटा हर एक क्वेश्चन को, ठीक है। ये जो है वो आपका हिंदी में है और अब हम चलते हैं इंग्लिश की ओर। तो इंग्लिश वाले बच्चे इसको पढ़े और मुझे आंसर दें कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ठीक है। सो बेटा consider the following statement regarding the funda foundational theories of INC and prominent believers. तो बेटा ध्यान रखना, यहां पर जब हम कांग्रेस की स्थापना की बात करते हैं तो कुछ लोग ये जानते हैं कि इस, ये एक चाल थी अंग्रेजों की, ताकि यहां पर जो विद्रोह है उसको, उसको उफाना ना जाए, या फिर जिस तरीके से अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एकदम से उफन गया था उस तरीके से यहां पर इस विद्रोह को हम क्या कर रखें, दबा के रखें। तो यहां पर जब हम थ्योरीज की बात करते हैं बेटा ध्यान रखना कि यहां पर सेफ्टी वाल्व थ्योरी जो थी वो लाला लाजपत राय के द्वारा दी गई, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जो थी वो आरपी दत्त के द्वारा दी गई और लाइटनिंग कंडक्टर थ्योरी जो थी उसको गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा दिया गया था। और इसीलिए बेटा ध्यान रखना कि यहां पर सारे जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। And that's why D will be the correct answer. D जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात का भी आप लोगों को यहां पर ध्यान रखना है, गलत बिल्कुल भी मत कर देना, गलत आप लोगों को बिल्कुल नहीं करना है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। पहली बात तो ये, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक बार मैं अभी आपसे बोल दे रहा हूं, जितने भी लोग मेरे साथ में यहां पर जुड़े हुए हैं वो लोग इस सेशन को एक बार लाइक जरूर करें और शेयर जरूर करें। आज आपके व्हाट्सएप स्टेटस पर इस क्लास की लिंक जो है वो सेट हो जानी चाहिए और बता देना है कि आज हम लोग यहां पर तैयारी कर रहे हैं UPSC EPFO के लिए महामैराथन जो है वो हम लोग यहां पर ज्वाइन कर चुके हैं। तो एक बार जितने भी लोग हैं वो फटाफट से सेशन को एक बार क्या करेंगे, लाइक और शेयर जरूर करेंगे, ठीक है। चलिए सो बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगर इस क्वेश्चन में किसी को डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं, मैं यहां पर आपका आंसर देने के लिए तैयार हूं, ठीक है। कंफ्यूज मत होना आप लोग बिल्कुल भी, क्लियर है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपके सामने, अब मुझे बताइए कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ठीक है। सुनो जरा, उदारवादी राष्ट्रवादियों के योगदान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको बेटा क्या करना है, विचार करना है। अब सवाल यह आता है कि सर उदारवादी राष्ट्रवादी कौन से होते हैं? आप लोगों ने जब कांग्रेस की स्थापना की जब बात करते हैं तो उसके दो चरणों में क्लासिफाइड करते हैं, बेसिकली तीन चरणों में करते हैं, लेकिन पहले दो की बात कर लेते हैं। पहला जो होता है वो कौन सा होता है, उदारवादी, या हमको उनको नरमपंथी कह सकते हैं। दूसरा जो फेज होता है वो कौन सा होता है, गर्मपंथी। तो ये पहले फेज की बात की जा रही है, उस क्वेश्चन को आपको पढ़ना है और मुझे क्या देना है, आंसर देना है। ठीक है, ब्रिटिश साम्राज्यवाद की आर्थिक आलोचना पहला पॉइंट। दूसरा, विधानमंडल में संवैधानिक सुधार एवं प्रचार प्रसार, सामान्य प्रशासनिक सुधारों के लिए अभियान और नागरिक अधिकारों की रक्षा, ये आपसे यहां पर पूछा गया है। अब आप मुझे बताइए कि यहां पर राइट आंसर जो है, इसका एग्जैक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ये आपको मुझे बताना है। ये स्पेशली इंग्लिश मीडियम के लिए, जो इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं उनके लिए भी मैंने कोशिश की है कि वो लोग भी इस क्लास में बहुत सारा एंजॉय करें, हर एक प्रश्न को पढ़ें, हर एक प्रश्न को समझें और उसके बाद में यहां पर क्या दें, आंसर दें। इस बात का भी आप लोग को बेटा यहां पर ध्यान रखना है। ठीक है, सुनो जरा। Consider the following statement regarding the contribution of moderate nationalists की यहां पर बात की गई है। Economic critic of British imperialism, बिल्कुल सही बात है। आप लोग पता होगा दादा भाई नौरोजी ने तो बताया था, ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी उन्होंने दी थी, धन के निकासी का सिद्धांत उन्होंने दिया था। तो पहला स्टेटमेंट तो यहां पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। दूसरा, constitutional reforms and propaganda and legislature, बिल्कुल सही बात है। तीसरा, campaign for general administrative reforms, प्रशासनिक सुधारों की भी बात की गई थी। और यहां पर डिफेंस ऑफ सिविल राइट्स, यानी कि चारों चीजों जो थी वो यहां पर क्या की गई थी, फॉलो की गई थी। तो आपको बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव, यानी कि डी जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ये तीनों ही चारों जो बातें हैं वो क्या है, वो यहां पर सही है। इस बात का भी आप लोग को यहां पर ध्यान रखना है। बात क्लियर है। पंडित रितेश उपाध्याय कह रहे हैं सर पिछले में तीसरा बताएं, सर पिछले में क्या बताएं, तीसरा बताएं। जरा देख लेते हैं पिछले में तीसरा क्या है। Lightning conductor theory Gopal Krishna Gokhale के द्वारा। बताता हूं बेटा, देखो जरा, मान लेते हैं तुमने अपना एक घर बनाया या जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें होती हैं, ठीक है, तो आप लोग क्या देखते हैं कि उन बिल्डिंगों के ऊपर इस प्रकार की एक आकृति बनी रहती है। बोलो यस और नो, देखी है कि नहीं देखी, जल्दी से मुझे बताओ। जिससे क्या होता है, जैसे मान लो बिजली कड़क रही है, क्या हो रही है, बिजली कड़क रही है, तो क्या होता है, ये पूरा का पूरा जो यंत्र होता है उस बिजली को अपने अंदर ले लेता है। और इसका कनेक्शन कहां होता है, इसका कनेक्शन होता है जमीन के अंदर। तो जो भी ऊर्जा आती है वो इसको कैच करके कहां डाल देता है, जमीन में डाल देता है, ताकि इस घर को क्या ना हो, नुकसान ना हो। और इसी की तुलना यहां पर किसके, किसने की थी, गोपाल कृष्ण गोखले ने। ये जो तड़ित चालक जो था आप देख रहे हैं ना यहां पर, इसको बोला था क्या, इसको बोला था कांग्रेस। और ये क्या था, ब्रिटिश साम्राज्य। ये क्या था, ब्रिटिश साम्राज्य। जब हम भारतीयों का प्रतिरोध मान लीजिए यहां पर ब्रिटिश साम्राज्य पे आएगा तो ये जो तड़ित चालक यहां पर लगा हुआ है ना, ये क्या करेगा, पूरे हमारे गुस्से को यहां पर इकट्ठा करेगा और इकट्ठा करने के बाद में जमीन में डाल देगा, जिससे कि ये जो ब्रिटिश साम्राज्यवादी जो घर है इस पर कोई भी प्रभाव, कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। बोलो जल्दी से मुझे बताओ, समझ में आई बात? रितेश बात क्लियर हुई या नहीं? जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से, पॉइंट क्लियर हुआ या नहीं? यस और नो? बात क्लियर है, समझ में आई बात सबको? चलें आगे, कोई डाउट तो नहीं है माइंड में अब? चलो अगली बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा जो है वो यहां पर की जा रही है। तो बेटा ध्यान रखना, यहां पर भी क्या हो जाएगा, ये चारों के चारों ऑप्शन जो है वो यहां पर सही हो जाएंगे। हाँ, इस फेज के बारे में आप लोग ध्यान रखना, ये जो फेज था ये कौन सा था बेटा, 1885 से लेके 1905, 1905। इसमें स्पेशली जो व्यक्ति थे उनका नाम क्या था, उनका नाम था गोपाल कृष्ण गोखले, बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी, ऐसे जो व्यक्ति थे, आनंद मोहन बोस, ठीक है, ऐसे जो व्यक्ति थे वो यहां पर उनको क्या बोलते हैं, उदारवादी राष्ट्रवादी यहां पर बोला जाता है। इस पॉइंट को भी बेटा आपको यहां पर ध्यान रखना है, इसको गलत मत कर देना। बात क्लियर है? यस और नो? यहां तक की बात क्लियर है? जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से। गुड मॉर्निंग, यहां भी देख रहा हूं Munish Pal, good morning, very good morning. चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं क्या कहता है आपसे। सुनो जरा, 1905 से लेके 1909 के दौरान उग्रवादी राष्ट्रवाद क्यों बढ़ा, यह आपको बताना है। यहां पर उग्रवादी राष्ट्रवाद क्यों बढ़ा यह आपको यहां पर बताना है, ठीक है। सुनो जरा, ब्रिटिश शासन के वास्तविक स्वरूप की पहचान, ठीक है, दूसरा आत्मविश्वास और स्वाभिमान का विकास, तीसरा शिक्षा का विकास और चौथा नरमपंथियों की उपलब्धियों से असंतोष। अब आपको मुझे बताना है कि यहां पर कौन से कथन जो है वो सही है, ये बात आपको आंसर मुझे दाना, देना है। देवेश सिंह पूछ रहे हैं सर कॉन्स्पिरेसी थ्योरी क्या थी? कॉन्स्पिरेसी का मतलब क्या होता है बेटा, षड्यंत्र था। तो यहां पर जो आरपी दत्त थे उनके द्वारा कहा गया कि ये जो कांग्रेस की स्थापना है ना, ये एक षड्यंत्र है जिससे हम भारतीयों में जो हमारा, जो हमारा विरोध है वो जनता के सामने या सरकार के सामने ना आ पाए। तो ये अंग्रेजों की एक चाल है जिसमें लॉर्ड डफरिन ने जानबूझकर ए ओ ह्यूम से बोला है कि भाई ये काम करो, आप क्या कर लो, कांग्रेस की स्थापना कर लो, वरना ये अंग्रेज इतने कैसे भले हो गए कि इन लोगों ने हमारे ही सामने, मतलब अपने ही सामने, अपने ही लिए ही एक संगठन की स्थापना कर ली। तो इसी को क्या बोला गया है, इसको एक षड्यंत्र बोला गया है, इसको एक कॉन्स्पिरेसी बोला गया है। अब बात समझ में आई आपको, यस और नो? जल्दी से बताओ, बात समझ में आई कि नहीं आई?
ठीक है, सुनो जरा। अच्छा, 1905 से लेके 1909 का टाइम बेटा यहां पर बोला गया है। 1905 से दूसरा फेज स्टार्ट होता है कांग्रेस का, और वो कौन सा होता है? वो होता है यहां पर गरमपंथी, या जिनको हम एक्सट्रीमिस्ट बोलते हैं, या जिनको हम उग्रवादी बोलते हैं। ठीक है, जैसे कि विपिन चंद्र पॉल, लाला लाजपत राय, है ना, बाल गंगाधर तिलक, ये सारे के सारे क्या है? ये सारे के सारे हम लोग बोल सकते हैं कि भाई उग्रवादी हैं। ठीक है, अच्छा, ऐसा उग्रवाद आया क्यों? तो देखते हैं अपन लोग। Recognition of the true nature of the British rule, यानी कि जो ब्रिटिश साम्राज्य था उसका वास्तविक चेहरा लोगों के सामने आ चुका था। अच्छा, लोगों का चेहरा सामने क्यों आया? क्योंकि ग्रो यहां पर ग्रोथ ऑफ एजुकेशन हुई, शिक्षा का जो शिक्षा का विकास हुआ उससे मानसिक विकास हुआ। ठीक है, उसके बाद में growth of confidence and self respect. अब जब आप पढ़ोगे तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो भी बिल्डअप होगा, जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो भी आपकी बिल्डअप होगी। ठीक है, और dissatisfaction with achievement of moderates, यानी कि 1885 से लेके 1905 तक जो नरमपंथी लोग थे उनके द्वारा कोई भी विशेष काम जो था वो यहां पर नहीं किया गया। इस बात से हम लोग देखते हैं कि यहां पर ये जो फेज था, यानी कि पहला भी सही, दूसरा भी सही और तीसरा भी सही, और इसीलिए बेटा यहां पर राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? D will be the correct answer, D यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से, जल्दी से मुझे बता दो। Dissatisfaction with achievement of moderates, आप देखो ना 1885 से लेके 1905 तक आप लोग काम कर रहे हो और तुम्हारे काम करने के साथ साथ में लॉर्ड कर्जन ने क्या कर दिया, बंगाल का विभाजन भी कर दिया, उसको डिक्लेयर भी कर दिया, और तुम लोग उनको कुछ बोल ही नहीं पा रहे हो, कुछ कर ही नहीं पा रहे हो, है ना। तो ये वाला चौथा पॉइंट था, वो उनसे डिससेटिस्फाइड हो गए थे, इसीलिए बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ गई सब लोगों को? जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से। अगर सब लोगों को बात समझ में आ गई है तो फिर आपको पता है कि चैट बॉक्स में क्या करना होता है, तो, तो आपको पता ही है ना कि चैट बॉक्स में क्या करना होता है। तो फटाफट से एक बार चैट बॉक्स को क्या कर देना है, जल्दी से फटाफट से, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब एक आसान सा प्रश्न जो है वो आपके सामने मैं लेके आया हूं, तो आप मुझे बताइए इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ठीक है। सुनो जरा, किसने कहा था कि आज के उग्रवादी कल के उदारवादी होंगे, जैसे आज के उदारवादी कल के उग्रवादी थे? ये आपको आंसर देना है। जल्दी से मुझे बताओ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। स्वामी विवेकानंद, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय या Bipin Chandra Pal. What will be the correct answer of this particular question? इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, शाबाश। जल्दी से मुझे आंसर दो, राइट आंसर जो है, करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, जल्दी से मुझे बताओ।
<clears throat> अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये जो क्वेश्चन आप लोग यहां पर देख रहे हो ये सारे के सारे फ्रेश क्वेश्चन है ना, सारे के सारे फ्रेश है ना? इससे पहले आपने कभी सॉल्व किए हैं कि ऐसे क्वेश्चन? जल्दी ईमानदारी से बताना मुझे, फटाफट से मुझे बताओ, सारे क्वेश्चन फ्रेश है ना? ठीक है, चलिए तो बेटा ध्यान रखना, जब भी हम यहां पर बात करते हैं आज के उग्रवादी कल के उदारवादी होंगे, जैसे आज के उदारवादी कल के क्या थे, उग्रवादी थे, तो ये किसने बोला था? ये बोला था यहां पर बाल गंगाधर तिलक ने। किसने बोला था ये? बाल गंगाधर तिलक ने। इस बात को बेटा आप लोग ध्यान रखना है, यानी कि यहां पर जो करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अब कहने को तो क्या लग रहा है, कहने को तो कहने को तो क्या लग रहा है, सिंपल सा लग रहा है कि भाई एक स्टेटमेंट है जो पूछा गया है, लेकिन ऐसे प्रश्न भी कई बार क्या होता है यूपीएससी पूछ लेता है स्टेटमेंट वाले, तो इसीलिए मैं आप लोग को यहां पर बता रहा हूं, इस पर करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, B will be the right answer, B यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको यहां पर ध्यान रखना है, गलत मत कर देना बेटा, बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसको आपको गलत नहीं करना है, ये पॉइंट आपको यहां पर करेक्ट कर लेना है, इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। ठीक है, बात क्लियर है, यस और नो जल्दी से मुझे बताओ। प्रांजलि वर्मा कह रही है डी होगा सेज, तो डी नहीं होगा बेटा, इसका आंसर बी होगा। ठीक है, एक बार चेक कर लो, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो बेटा ध्यान रखना यहां पर, who said that the extremist of today will be the moderates of tomorrow just as the moderates of today were the extremist of yesterday. ठीक है, तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, बाल गंगाधर तिलक, आपको यहां पर ध्यान रखना है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रख लो, गलत मत कर देना, बिल्कुल भी, बिल्कुल भी गलत मत कर देना, ध्यान रखना इस बात को। ठीक है, चलिए आगे देखें जरा, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा भैया, निम्न कथनों पर आपको क्या करना है, विचार करना है। क्या करना है, विचार करना है। सुनो जरा, देखो, बंगाल के विभाजन का ब्रिटिश सरकार का निर्णय दिसंबर 1903 में सार्वजनिक कर दिया गया था, पहला स्टेटमेंट। दूसरा, लॉर्ड कर्जन ने भारत को एक राष्ट्र के रूप में मान्यता देने से इंकार कर दिया और उनकी गतिविधियों को गैस छोड़ना कहकर भारतीय राष्ट्रवादियों और बुद्धिजीवियों का अपमान किया। ये आपसे यहां पर पूछा गया है हिंदी मीडियम में, बताना है आपको केवल एक, केवल दो, एक और दो, या ना तो एक या ना दो, ये आपको बताना है। ठीक है, क्लियर, ये हिंदी मीडियम के लिए है। और इसके बाद में चलते हैं अपन इंग्लिश मीडियम के लिए। अच्छा ध्यान रखना, यहां पर आज मैं आपको पूरा टाइम दे रहा हूं। एक बार क्या हुआ, <clears throat> मैं क्लास ले रहा था, तो क्लास लेते लेते मैंने क्लास ले ली, बढ़िया से आप लोग का बहुत समर्थन मिला, बहुत सारे लाइक्स आए, बहुत सारे हार्ट्स आए, बहुत सारे सब कुछ हुआ। लेकिन उसके साथ में क्या हुआ कि जब मैं कमेंट करने का बोलता हूं कि भाई लास्ट में आपको कमेंट करना है, ठीक है। तो वहां पर एक कमेंट पढ़ने को मिला कि सर हिस्ट्री वाले सर से ये बोलना कि वो साइड से हो जाया करें, वो सामने तो खड़े रहते तो आंसर हम कहां से देंगे। इसीलिए आज मैं बाकायदा प्रॉपर साइड से भी हो जा रहा हूं, ताकि आप आराम से इनका क्या दे सको, ताकि आराम से आप इनका आंसर दे सको। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है, क्लियर। तो आराम से आप लोग चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लो, सॉल्व कर लो, जो करना हो वो कर लो आप, ठीक है। आओ जरा मेरे साथ देखो बेटा, जब भी हम यहां पर बात करते हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट की, और अब अभी तक हमने जो पढ़ा है, अभी तक हमने जो तुमने जो किताबों पढ़ा होगा, नोट्स में पढ़ा होगा, वो आप लोग जानते हो कि भाई जुलाई 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा डिक्लेरेशन कर दिया गया था कि अब बंगाल का विभाजन किया जाएगा। क्या किया जाएगा? बंगाल का विभाजन किया जाएगा। इस बात को आप लोग जानते हैं। लेकिन इसकी शुरुआत जो थी वो 1903 में, यानी कि 1903 में, यहां पर ध्यान रखना किसके द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा इसका डिसीजन जो था वो ले लिया गया था। डिसीजन जो था वो क्या कर दिया गया था, ले लिया गया था। इस बात को भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। तो पहला स्टेटमेंट यहां पर क्या हो जा रहा है आपका, सही हो जा रहा है। और हां, इसकी जो ऑथेंटिसिटी जो है उसका भी मैं आपको यहां पर प्रमाण दे सकता हूं। बाकायदा भारत की सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताबें जो हैं उनमें से इन प्रश्नों को बनाया गया है, एक एक पॉइंट को बाकायदा टाइप करने के बाद में, ठीक है। तो कंफ्यूज तो बिल्कुल होना ही मत, ध्यान रखना आपको, ठीक है। दूसरा, Lord Curzon, Lord Curzon refused to recognise India as a nation and insulted Indian nationalist and the intelligentsia by describing their activities a letting of gas. यानी कि उसने बोला कि सांप की तरह एक बार फुनफुनाते हैं और उसके बाद में इनकी कहानी क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी बेटा यहां पर क्या है, सही है, यानी कि पहला भी सही और दूसरा भी सही। तो बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, बोथ वन एंड टू, एक और दो बेटा यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। And that's why C will be the correct answer of this question. C जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात का आपको यहां पर ध्यान रखना है। जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से, पॉइंट क्लियर हो गया नहीं हुआ, समझ में आया सबको, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम, यस और नो, जल्दी से मुझे बताओ, ठीक है। हाँ हाँ, राम सुंदर सिंह बेटा, मैं आपको सबको बोल चुका हूं, जिन लोग, जो लोग भी पीडीएफ चाहते हैं वो दीपेश सर सर्च करें टेलीग्राम पर, उनको ग्रुप मिल जाएगा, उसको ऐड हो जाए और वहां पर इस क्लास की पीडीएफ जो है वो पूरी डाल दी जाएगी। और कोशिश मैं करूंगा कि आंसर के साथ भी डाली जाए, कोशिश ऐसी करूंगा मैं, नहीं तो ऐसी पीडीएफ तो आपके पास में आई जाएगी, नहीं तो फिर आपको सेशन नहीं देखोगे आप लोग, और सेशन देखना बहुत जरूरी है। और इसीलिए बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, C will be the right answer. C यहां पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस बात को आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है, क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखो जरा, क्वेश्चन को देखने से पहले एक यहां पर कमेंट बार बार आ रहा है, मैं इसको जरा यहां पर थोड़ा सा मैं आंसर दे दूं, उसके बाद में आपके दो मिनट खराब करने के बाद में आगे चलेंगे अपन। एक हमारे पास में बच्चा है जो बार बार ये पूछ रहा है कि sir this video for UPSC exam IAS, ठीक है, तो मैं आपको पहले दो बार बता चुका हूं और एक बार फिर बता देता हूं कि यस, ये जो क्लास है ये आपके यूपीएससी का जो IAS का एग्जाम हो सकता होता है उसके लिए भी लाभदायक सिद्ध होगी। उसके लिए भी आप बहुत सारे प्रश्न जो है वो यहां से प्राप्त करेंगे। ठीक है, फाइनली मैंने बोल दिया और एक बार यहां पर लिख भी देता हूं वाई ई, और इसके साथ साथ में बेटा क्या लिख देंगे, एस। आप सब लोग भी क्या लिख दो एक बार, आप सारे लोग भी कमेंट में लिख दो क्या, यस। जल्दी से लिख दो फटाफट से, जल्दी से लिख दो यस, सारे लोग लिख दो। चलो अब देखते हो अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। सुनो जरा बेटा, What was the name of the first newspaper to announce the partition of Bengal on July 6, 1905? ठीक है, ये आपसे यहां पर पूछा गया है। ठीक है, सुनो जरा मेरी बात को। 6 जुलाई 1905 को बंगाल के विभाजन की घोषणा करने वाले पहले समाचार पत्र का नाम क्या था? अब कितना सिंपल लग रहा है, कितना सिंपल लग रहा है ये पेपर, कितना सिंपल लग रहा है। ठीक है, अब मेरी बात को समझने की कोशिश करो बेटा। जब भी यहां पर इस प्रकार का प्रश्न पूछा जाए तो यहां पर गलत होने की संभावना बहुत प्रबल रहती है और इसका जो राइट आंसर है बेटा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा यहां पर संजीवनी। क्या हो जाएगा, संजीवनी जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको यहां पर ध्यान रखना है। So B will be the right answer. B जो है बेटा यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको यहां पर ध्यान रखना है। और संजीवनी ही वो समाचार पत्र था जिसने सबसे पहले 6 जुलाई 1905 को यहां पर बंगाल विभाजन की जो खबर थी उसको क्या किया था, प्रकाशित किया था। और इसीलिए बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर यहां पर हो जाएगा B will be the right answer, यानी कि संजीवनी जो है वो यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से। पॉइंट क्लियर है? Very good morning, very good morning. Devesh Singh पूछ रहे हैं किसका पेपर था ये सर? देवेश अगर यही तुमको मैं सारे आंसर दे दूंगा तो फिर अगले क्वेश्चन में क्या करेंगे, तो फिर अगले क्वेश्चन में क्या करेंगे, क्योंकि अगला क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पर है। जरा एक बार देखो फटाफट से और मुझे बताओ कि अब इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। ठीक है, आओ जरा। नरमपंथियों के तहत विभाजन विरोधी अभियान 1903-1905 के संबंध में निम्न कथनों पर आपको क्या करना है बेटा, विचार करना है। जरा विचार करो और मुझे बताओ कि इसका क्या राइट आंसर होना चाहिए, क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको मुझे यहां पर बता देना है। ठीक है, क्लियर है, यस और नो? चलो देखो, जैसे इस काल में नेतृत्व पुरुषों द्वारा प्रदान किया गया था। कौन कौन से पुरुष थे भाई साहब? जैसे सुरेंद्रनाथ बनर्जी, के के मित्रा और पृथ्वी चंद्र रे, पहला पॉइंट। दूसरा, जो तरीके अपनाए गए थे वे सरकार के पास याचिकाएं, सार्वजनिक बैठकें, ज्ञापन और हितवादी, संजीवनी और बंगाली जैसे पैम्पलेट और समाचार पत्रों के माध्यम से प्रचार किया गया था। तो अब आप मुझको बताना है कि यहां पर राइट आंसर, इसका करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। What will be the exact answer of this particular question? जल्दी से एक बार फटाफट से मुझे बताओ। और एक बात है, क्यों यार सुनो, सेशन को लाइक नहीं किए हो ना, है नहीं किए ना, तुम नहीं किए ना? चलो देखो फटाफट से। हाँ बिल्कुल सही, इसका इंग्लिश मीडियम है ये, इंग्लिश मीडियम में जल्दी से आंसर दो। क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? चलिए <clears throat> चलो आओ जरा देखो मेरे साथ। देखो बेटा, in this period the leadership was provided by the main like Surendranath Banerjee, S N Banerjee, K K Mitra and Prithvi Chandra Ray. And the method adopted were petitions on to the government, public meeting, memoranda and propaganda through pamphlets and newspapers such as Hitavadi, Sanjeevani and Bengali. और इसीलिए बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, बोथ वन एंड टू, यानी कि एक और दो यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी, के के मित्रा और पृथ्वी चंद्र रे जो थे वो इस टाइम पर एंटी पार्टीशन कैंपेन यानी कि 1903 से लेकर 1905 का जो चल रहा था वहां पर बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे थे। क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया, आज के पहले से हम लोग ये जानते थे कि भाई बंगाल के विभाजन जो था उसका डिक्लेरेशन लॉर्ड कर्जन के द्वारा 16 जुलाई 1905 को किया गया था और अंततः 19 जुलाई 1905 को और 16 अक्टूबर 1905 को क्या कर दिया, बंगाल का विभाजन भी कर दिया था। लेकिन आज हमको पता चला है कि नहीं, बंगाल के विभाजन की तो घोषणा ब्रिटिश सरकार ने कब कर दी थी, 1903 में ही कर दी थी। और 1903 से लेकर 1905 तक का जो फेज है उसको क्या बोलते हैं, एंटी पार्टीशन कैंपेन बोला जाता है। बात समझ में आई कि नहीं आई, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से। ठीक है ना, बात क्लियर है ना, जल्दी से मुझे बताओ। डाउट अड्डा कह रहे हैं सर क्लास की टाइमिंग बता दीजिए प्लीज। बेटा क्लास की टाइमिंग मेरी तो चाय जब हो जाती है, आज संडे है तो आज सात बजे से लेके जब तक प्रभु इच्छा तक जो जो क्लास जो है ये चलती रहेगी, जब तक ये सांसें हैं, जब तक है जान, तब तक ये क्लासें जो है वो चलती रहेंगी। अगला क्वेश्चन देखो जल्दी फटाफट से, राइट आंसर क्या हो जाएगा सुनो। अच्छा ध्यान रखना, एक चीज और मैं आपको बता दूं, इस पूरे सेशन को ना हम सिस्टमेटिक वे में लेके चल रहे हैं। कांग्रेस की स्थापना, फिर उसके बाद में दूसरा फेज, उसके बाद में तीसरा फेज, उसमें डेवलपमेंट और डेवलपमेंट और डेवलपमेंट, तो वो सारे क्वेश्चन जो है मैं यहां पर आपके साथ में लेके चलता चला जा रहा हूं ताकि आप लोग आराम से इसको सॉल्व कर सके, आपका दिमाग जो है वो विकसित हो जाए। ठीक है, निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है बेटा, विचार करना है, ठीक है। जल्दी से मुझे बताओ क्या इसका विचार करना है। वंदे मातरम जो लगभग अनायास ही आंदोलन का थीम गीत बन गया था। दूसरा, उस समय बंगीय साहित्य परिषद के सचिव रविंद्रनाथ टैगोर और रामेंद्र सुंदर त्रिवेदी ने लोगों से अपील की कि विभाजन लागू होने की तारीख यानी कि 5 अक्टूबर 1905 को रक्षाबंधन दिवस मनाएं। जल्दी से मुझे बताओ इसमें से राइट आंसर, इसका करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? What will be the correct answer of this particular question? जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से एक बार मुझे बता दो फटाफट से। <clears throat> ठीक है, तो बेटा वंदे मातरम जो था वो किसके द्वारा लिखा गया था? बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया था। इस बात को आप लोग जानते हो, इस पॉइंट को आप लोग समझते हो, ठीक है। बंगी साहित्य परिषद के सचिव रविन्द्रनाथ टैगोर, रामेश्वर त्रिवेदी ने लोगों से अपील की कि विभाजन लागू होने की तारीख यानी कि 5 अक्टूबर, क्या विभाजन जो था वो 5 अक्टूबर को लागू हुआ था? क्या विभाजन जो था वो 5 अक्टूबर को लागू हुआ था? जल्दी से मुझे बताओ। तो जवाब क्या हो जाएगा? नहीं, विभाजन तो 16 अक्टूबर की बात थी ना भाई, क्या थी? 16 अक्टूबर। इसीलिए दूसरा स्टेटमेंट तो यहां पर क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। और इसीलिए केवल यहां पर क्या बचेगा? केवल एक, यानी कि ए यहां पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से, यस और नो, बात क्लियर हुई या नहीं हुई? जल्दी से मुझे बताओ, यहां तक की बात क्लियर हुई या नहीं हुई? यस और नो। अरे बताया था ना राखी दिवस, टाई करनी थी राखी को, क्यों? ताकि हम अंग्रेजों को क्या बता सकें, अंग्रेजों को हम यूनिटी दर्शा सके, अंग्रेजों को हम यूनिटी दर्शा सकें, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और इसीलिए बेटा आपको यहां पर राइट आंसर क्या देना है, केवल एक यहां पर करेक्ट आंसर होगा, इस बात को भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। बात क्लियर है कि नहीं, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से। सर एक समझाओ, अनुज कुमार कह रहे हैं सर पहला समझा दो। बेटा देखो क्या हुआ, जब यहां पर बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा वंदे मातरम लिखा गया था, ठीक है, अब वंदे मातरम जब लिखा गया यानी कि हमारी जो माँ है उसकी हम क्या कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं। और अगर आप मान लो हमारी माँ का ही बंटवारा कर देंगे तो फिर कैसे काम चलेगा। इसीलिए लोग जो थे वो वंदे मातरम का जो गीत था उसको गाकर वहां के जो स्ट्रीट थे, वहां के जो चौराहे थे, उन पर क्या कर रहे थे, उन पर अपना जो विरोध थे उसको प्रदर्शित कर रहे थे। ये कहना है यानी कि Vande Mataram which almost spontaneously became the theme song of the movement, यानी कि हम अपनी माता को क्या करते हैं, नमन करते हैं, कृपया करके इसका विभाजन ना करें। इसीलिए पहला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इस बात का भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। बात क्लियर है कि नहीं, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से। बिल्कुल सही, नीरज कुमार ने एक पॉइंट इसमें ऐड और कर दिया है। जो लोग थे वहां पर, जो गंगा नदी बहती है ना, उसमें स्नान करने की भी अपील भी की थी और बहुत से लोगों ने स्नान किया भी और अपना विरोध जो था वो जताया था। ठीक है, बात क्लियर है। कमल कुमार बहुत लेट हो बेटा, बहुत लेट हो, इतना लेट थोड़ी चलता है। तनुज अढ़ाना, बेटा आपको शायद खबर नहीं है कि अगर इस पूरे प्लेटफॉर्म पर सबसे पहले कोई बच्चा ब्लॉक होता है तो वो मेरे ही प्लेटफॉर्म, मेरे ही क्लास से ब्लॉक हो जाता है। ध्यान रखना इस बात का। संडे का दिन है, हम लोग का भी टाइम होता है, आप देख रहे होंगे टेम्परेचर क्लास का, और उसके बावजूद भी क्लास में कोई कमी नहीं है। बारिश होते हुए ऑफिस में उपस्थित हूँ और ये मूर्ख व्यक्ति पिछले पंद्रह लोगों से पूछ चुका है कि आप कहाँ से हैं, आप कहाँ से हैं, आप कहाँ से हैं। रिश्तेदारी निकालनी है तुमको उनके साथ में, हैं? प्यार से बोल रहे अपने आप चले जाओ, अदरवाइज ब्लॉक हो जाओगे, फिर कभी नहीं आ पाओगे। यार मतलब बच्चों का पेपर है यार एक वीक बाद, तुम उनको मेरे को डिस्ट्रैक्ट करते हो तो उनका टाइम खराब हो रहा है ना यार। चलिए ठीक है, चले आगे, आगे चले। लो बेटा पहले तो तुम ही चले जाओ, उखाड़ तो कुछ नहीं पाएंगे, तुम ही जाओ पहले तो। चलो और भी किसी को समस्या हो तो वो भी बता दे, तुरंत ही करें यार, सा, साथ के साथ में करें उनका भी काम। चलो अगला क्वेश्चन देखो बेटा, अगला क्वेश्चन देखो। स्वदेशी आंदोलन की बात की गई बेटा। स्वदेशी आंदोलन निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपसे स्वदेशी आंदोलन के बारे में, ठीक है, इस बात को आप लोग ध्यान रखना, मेरी बात को समझना। स्वदेशी आंदोलन जो है इस बार भी यूपीएससी में प्रश्न पूछा गया था। अच्छा, स्वदेशी आंदोलन जो है, अब कई बार क्या होता है बच्चे को कंफ्यूज हो जाता है कि सर एक बात बताओ, बंगाल का विभाजन तो हमने देखा था कि भाई 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था, 1905 को हुआ था, ये बताओ आप मुझे, ठीक है। और अभी इस बार जो प्रश्न पूछा गया था वो था कि भाई स्वदेशी आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था, तो स्वदेशी आंदोलन तो स्टार्ट हो गया था कब, 7 अगस्त 1905 को। कब? 7 अगस्त 1905 को। तो जब सर विभाजन 1900 अक्टूबर में हुआ है तो स्वदेशी आंदोलन अगस्त में कैसे प्रारंभ हो जाएगा? क्यों अगस्त में कैसे प्रारंभ हो जाएगा भाई? अगस्त में सर जब विभाजन ही नहीं हुआ है तो फिर कैसे स्वदेशी आंदोलन? क्योंकि स्वदेशी आंदोलन जो था वो तो बंगाल विभाजन के विरोध में ही प्रारंभ हुआ था ना, तो फिर ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? तो बेटा अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि 1903, 1903 में यहां पर क्या हुआ था, 1903 में स्पेशली यहां पर घोषणा कर, मतलब जो ब्रिटिश सरकार थी उसके द्वारा घोषणा की गई, उसके द्वारा डिसीजन लिया गया। जुलाई 1905 में जो लॉर्ड कर्जन जो था उसने डिक्लेयर कर दिया था कि भाई अक्टूबर में हम क्या करेंगे, बंगाल का विभाजन करेंगे। किस आधार पर? प्रशासन के आधार पर, यानी कि on the basis of administration, ठीक है। तो वो जुलाई में जो डिक्लेरेशन किया था उसके बेसिस पर 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी आंदोलन जो था वो प्रारंभ हो गया था। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है, पहली बात। दूसरा, तिलक के, अच्छा ये जो मूवमेंट था आप लोग ध्यान रखना, मान लीजिए कि ये आपका भारत है, और अब ये मत बोलना कि सर ये कैसा भारत है, ये बेटा हमारा प्राचीन भारत है, जिस तरीके का हमारा भारत था जब पाकिस्तान का निर्माण नहीं हुआ था तब का भारत है ये, ठीक है। तो ये फैला तो बंगाल में था, और इसी बात को लेके यहां पर क्या होता है, नरम दल और गरम दल दोनों में क्या हो जाती है, लड़ाई हो जाती है। क्यों? क्योंकि जो गरम दल के लोग जो थे वो ये चाहते थे कि ये जो स्वदेशी आंदोलन है, ये जो बॉयकॉट मूवमेंट है, इसको बंगाल के बाहर भी ले जाया जाए। और ये जो हम विरोध कर रहे हैं ना यहां पर, ये जो स्पेशली हमने यहां पर डिक्लेरेशन किया है एंटी पार्टीशन जो हमारा मूवमेंट है, इसको हम एक्सपेंड करें all over the India, all over the part of India. इसी बात को लेकर यहां पर क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट होता है गरम दल में और नरम दल में। इस बात को आपको ध्यान रखना है। उसके बावजूद भी ध्यान रखिएगा, स्वदेशी आंदोलन जो था वो पूरे भारत में हल्का हल्का कहीं ना कहीं विस्तारित भी होता है, इस बात को भी आपको बेटा ध्यान रखना है। तो तिलक के नेतृत्व में यह आंदोलन देश के अन्य हिस्सों जैसे पूना और बंबई में फैल गया। पूना और बंबई ये किसके नेतृत्व में है? तिलक के नेतृत्व में, ठीक है। पंजाब में लाला लाजपत राय और अजीत सिंह के अधीन ये पहुंच गया था, और दिल्ली में सैयद हैदर रजा के अधीन और मद्रास में चिदम्बरम पिल्लई के अधीन। यानी कि पहला स्टेटमेंट भी सही, दूसरा भी सही और तीसरा भी सही। इसीलिए बेटा यहां पर राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, D will be the right answer, D यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस पॉइंट को भी आपको बेटा यहां पर ध्यान रखना है, इसको आप गलत मत कर देना। जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो भी इसको पढ़ सकते हैं, वो भी यहां पर आंसर दे सकते हैं। आप लोग भी बिल्कुल भी परेशान ना हो, मैंने दोनों माध्यमों का यहां पर ध्यान रखा है, फिर चाहे आप अंग्रेजी माध्यम से हो चाहे आप हिंदी माध्यम से हो, वो बात आपको यहां पर ध्यान रखनी है। सारी चीजों को मैंने यहां पर शामिल कर लिया है, and that's why D will be the correct answer of this particular question, ठीक है। अजीत सिंह बेटा कौन है ये? अजीत सिंह वही है जो भगत सिंह के चाचा जी थे, अंकल ऑफ भगत सिंह, ठीक है। कौन थे ये? अजीत सिंह। डेटा ध्यान रखना, बात क्लियर है। नाम कई बार पूछा जाता है बेटा, यूपीएससी ना आपसे वर्ड गेम खेलती है, वर्ड गेम आपसे ऐसा नाम पूछ लेगी जो आपने कभी सुना ही नहीं होगा। आपने सोचा यार स्वदेशी आंदोलन तो बंगाल में चल रहा था, मुंबई में क्या कर रहा था ये? नहीं नहीं, मुंबई में नहीं हो सकता, गलत कर दोगे। इसीलिए मैंने यहां पर कोशिश क्या की है कि आपको सवाल जवाब पूछने से ज्यादा बेहतर है कि मैं आपको बहुत सारे फैक्ट याद करा दूं, ताकि आपको अगर एग्जाम में पूछा जाए तो वो आपसे गलत ना हो, वो आपसे बन जाए। इस बात का मैंने यहां पर ध्यान रखा है, ठीक है। तो मद्रास में कौन है बेटा? चिदम्बरम पिल्लई है। दिल्ली में कौन है? सैयद हैदर रजा। पंजाब में कौन है? लाला लाजपत राय और अजीत सिंह। और मूवमेंट जो था पुणे में कौन था? तो आपको बताना यहां पर बाल गंगाधर तिलक। इसीलिए डी यहां पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्लियर है, यस और नो?
चलिए आगे चलें, अगले क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा ये बताओ, ये जो adda247 IAS वाले बच्चे हैं उन लोग उन लोग की ओर थोड़ा ध्यान कम जा रहा है मेरा, तो बेटा आप लोग क्या करो, आप लोग भी अपने क्वेश्चन कमेंट जो है वो यहां पर दे दो, कोई दिक्कत नहीं है, I am with you, आपका भी साथ में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। ये जो या तो एक काम करो फिर सारे लोग वहीं पर आ जाओ adda247 IAS PCS के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर, वहां पर आपके कमेंट देख लूंगा, यहां पर क्या मुझे दिख नहीं पा रहा है, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो उस वाले चैनल पे आ जाओ, वहां पर आपके कमेंट बड़ी स्क्रीन पर चल रहे हैं, वहां पर देख लेंगे, ठीक है, क्लियर। चले आगे, अगले क्वेश्चन को देखो जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। स्वदेशी आंदोलन के निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, यानी कि जो स्वदेशी आंदोलन था उसके संबंध में निम्न कथनों पर आपको क्या करना है, विचार करना है। मधु पंडित सर हमको भी देख लें प्लीज, कमल कुमार सर हम भी हैं, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया बेटा, आप सबका बहुत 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 ज्यादा स्वागत है यहां पर। मतलब मैं बताए, I am very happy, आपका इतना प्यार, इतना समर्थन, आपका डेडिकेशन देखने के बाद में ना सच में मुझे लगता है कि नहीं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो मैंने थोड़ी बहुत जगह तो आपके दिल में बनाई है, यानी कि आपका हार्डवर्क जो है वो आपको कहीं ना कहीं रिटर्न करता है। और बेटा ये बात आपके लिए भी निर्भर होती है, अगर आप परिश्रम करेंगे तो उसका परिणाम आपको जरूर मिलेगा। ये लेसन आज आपका आप यहां से सीख लीजिए, ठीक है, क्लियर है। चलिए, मैं तो हूं ही नहीं यहां, दीप्ति कह रही है मैं तो हूं ही नहीं। सुनो जरा, अश्विनी कुमार दत्ता की स्वदेश बंधव समिति जैसी समितियां जन आंदोलन के एक बहुत लोकप्रिय और शक्तिशाली साधन के रूप में उभरी। दूसरा, तमिलनाडु के तिरुनेलवेली में वी ओ चिदम्बरम पिल्लई, सुब्रमण्यम शिव और कुछ वकीलों ने स्वदेशी संगम का गठन किया, जिसे स्थानीय जनता को प्रेरित किया। अब बेटा ध्यान रखना, यहां पर दो नाम आपके सामने हैं, एक है यहां पर स्वदेशी संगम, और स्वदेशी संगम कहां पर है तो आपको आंसर देना है ये आपके दक्षिण भारत में है। ये कहां पर है बेटा? आपके दक्षिण भारत में, ध्यान रखना। इसके साथ साथ में यहां पर क्या है, अश्विनी कुमार दत्ता के द्वारा कौन सी है, स्वदेश बंधव, ये स्पेशली जो बंगाल वाला प्रभाव है उसके क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगी। इसीलिए बेटा यहां पर क्या हो जाएगा, पहली बात भी सही और दूसरी बात भी सही, इसीलिए यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, C will be the right answer, C यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर, समझ में आई बातें नहीं आई? तो यहां पर करेक्ट आंसर बेटा क्या हो जाएगा, सी जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ये आपसे गलत नहीं होना चाहिए, ये आपसे छूटना नहीं चाहिए, इस बात को आपको यहां पर ध्यान रखना है। बात क्लियर है कि नहीं है यार? बात क्लियर है ना? अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं और क्वेश्चन एकदम आपके क्लियर हो रहे हैं तो फिर एक बार चैट बॉक्स को क्या करना है पता है ना? अरे पता है कि नहीं पता? अगर पता है तो फिर जल्दी से एक बार कर दो।
और कुछ नहीं दिखना चाहिए वहां पर, पूरा चैट बॉक्स लाल होना चाहिए। अपने हृदय की जो अग्नि है उसको वहां पर आप प्रदर्शित कर देंगे, ठीक है, क्लियर। चले आगे, आगे चले क्या? इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे पढ़ लो जल्दी फटाफट से और, और मुझसे पूछ लो, कोई डाउट, कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चन हो तो मुझसे पूछ लेना बेटा, यहां पर मैं आपके आंसर देने के लिए तैयार हूं। जल्दी से एक बार देख लो फटाफट से, क्विकली से देख लो, ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। Anjali Kumari, Neha Kumari, Mamta Chaudhary, Shikhar Kumar, Pushpendra Kumar, official blog, IAS dream, ठीक है, बहुत बढ़िया। सर आपके टेलीग्राम को ज्वाइन किया बट पीडीएफ शो नहीं कर रहा, आपकी क्लास की पीडीएफ कहां मिलेगी प्लीज? मोहम्मद फिरोज सिद्दीकी, बेटा पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगी और मैं आपको दूंगा, चिंता क्यों कर रहे हो, I am with you, I am with you, ठीक है, मिल जाएगी। सौम्य भारद्वाज ने भी बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, डाउट अड्डा, शाबाश, वेल डन। चले आगे मेरा टमाटर सर जी, चलो अगले क्वेश्चन को देखो, अगला क्वेश्चन देखो जरा क्या कह रहा है। स्वदेशी आंदोलन के निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। 1913 में, 1913 में मुस्लिम जनता तक पहुंचने के लिए मोहम्मद अली जिन्ना ने एक उर्दू दैनिक हमदर्द जो था उसको क्या किया था, प्रारंभ किया था। किसको? हमदर्द को प्रारंभ किया था। दूसरा, डॉन सोसाइटी की स्थापना जुलाई 1902 में कलकत्ता, ब्रिटिश भारत में भारतीय शिक्षाविद आनंद मोहन बोस के द्वारा की गई थी। इस बात का भी आपको आंसर देना है। तो फटाफट से मुझे बताओ इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, what will be the correct answer of this particular question. जल्दी से मुझे बताओ राइट आंसर जो है वो यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ what will the correct answer. C आया है बहुत से लोगों का, यहां पर क्या आया है बेटा, सी आंसर आया है। चलो मेरे साथ में मैं आपको बता देता हूं। देखो ये बात बिल्कुल सही है कि 1913 में मुस्लिम जनता तक पहुंच के लिए मोहम्मद अली जिन्ना ने एक उर्दू दैनिक हमदर्द प्रारंभ किया था। कौन सा हमदर्द जो था वो यहां पर प्रारंभ किया था, इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। दूसरी महत्वपूर्ण बेटा ध्यान रखना, जो डॉन सोसाइटी जो है, डॉन सोसाइटी की स्थापना 1902 में कलकत्ता में की गई थी। क्या की गई थी? कलकत्ता में स्थापित की गई थी। और ये भारतीय शिक्षाविद जो थे उनका नाम क्या था? उनका नाम था सतीश चंद्र मुखर्जी। क्या नाम था उनका? उनका नाम था सतीश चंद्र मुखर्जी। इसीलिए दूसरा स्टेटमेंट यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, गलत हो जाएगा। पहला सही है केवल, इसीलिए राइट आंसर यहां पर क्या होगा, केवल एक, केवल एक जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात का आपको यहां पर ध्यान रखना है।
जल्दी से मुझे बताओ, बात क्लियर है कि नहीं है? सतीश चंद्र मुखर्जी, यहां पर क्या लिखा हुआ है? यहां पर लिखा हुआ है आनंद मोहन बोस। क्या लिखा हुआ है? आनंद मोहन बोस जो है यहां पर क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आनंद मोहन बोस जो है वो स्पेशली आप लोग को ध्यान रखना है, जो इनिशियल कांग्रेस के मेंबर थे, ठीक है, कांग्रेस की जो स्थापना से पहले आनंद मोहन बोस और सत्येंद्रनाथ बनर्जी, ये दोनों लोग यहां पर शामिल थे, इसीलिए दूसरा स्टेटमेंट यहां पर क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। केवल एक यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, केवल एक यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। नहीं, जितने भी यहां पर सी वाले हैं, जितने भी यहां पर सी वाले हैं वो सारे के सारे क्या हैं? वो सारे के सारे गलत हैं। वो सारे के सारे क्या है? गलत है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो डॉन सोसाइटी से कौन था? सतीश चंद्र मुखर्जी, इसीलिए केवल एक यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, मैं कभी-कभी भूल जा रहा हूं ना, कभी-कभी भूल जा रहा हूं ना, इंग्लिश मीडियम के लिए भी कोई बात नहीं बेटा, आपसे ध्यान रखा जाएगा। टाइमर सेट कर देंगे अगली कक्षा से, अगली कक्षा से क्या करेंगे? टाइमर जो है वो उसको सेट कर देंगे, ठीक है। चलो मुझे बताओ जल्दी से फटाफट से, इसका राइट आंसर तो मैंने बता दिया आपको, क्या हो जाएगा? केवल एक, यानी कि ओनली वन जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है? Kamalpreet Kaur good morning, good morning. Devnarayan Thakur भाई good morning, good morning, good morning. कोई बात नहीं है। चलिए सर नोट्स बना रहे हैं, बहुत बढ़िया पुष्पेंद्र कुमार, इसी तरीके से बेटा आगे बढ़ते जाओ। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपका हार्डवर्क आपको जरूर वापस मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो जरा। अच्छा, क्वेश्चन पर जाने से पहले बेटा को मैंने अभी आपको बताया था स्पेशली एनसीईआरटी बैच जो है वो लॉन्च कर दिया गया है। 19 जुलाई से, 19 जुलाई से हम लोग यहां पर जुड़ने वाले हैं प्रारंभ बैच में, जो एनसीईआरटी आपको कवर कराएगा, ठीक है। 11 बजे से लेके 1 बजे तक जो बिगिनर्स हैं या एनसीईआरटी कवर करना चाहते हैं लाइव फॉर्म में, किताब नहीं वीडियो लेक्चर्स में, तो वो लोग इस बैच से जुड़ सकते हैं। और इससे जुड़ने के लिए आप लोग कोड यूज करें Y five eight four, Y पाँच सौ चौरासी, जिसमें आपको मिलेगा 78% तक का डिस्काउंट, 78% का डिस्काउंट जो है वो आपको यहां पर अवेलेबल होगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। बात क्लियर है। प्रारंभ बैच एनसीईआरटी, सुनील सर है, नीरज नचिकेता सर है, ठीक है, शांतनु सर है, नवीन तंवर सर है, मैं हूं, रुद्रा सर है, रजनी मैडम है और उसके साथ साथ में अंकित सर है। तो सारा जो टीम है ये हमारे तैयार है इस प्रारंभ बैच में। एनसीईआरटी लाइव पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है ना। चलिए बात क्लियर। कोड क्या है बेटा? Y five eight four, Y पांच सौ चौरासी। इस बात को आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन को देख लो जरा, अगले क्वेश्चन को देख लो जल्दी से, मुझे बताओ इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। अनुज गुर्जर सर हम नहीं दिख रहे हैं क्या? Sir ji please zoom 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 कर दो। बेटा इसमें ना जूम का ऑप्शन आता नहीं है एक्चुअली, मैं बात तुमको ये बताऊं। और ये जो सेटअप है ना, इसकी जो बोर्ड है इसकी सेटिंग ही ऐसी है, ये मैंने अलग फॉन्ट में लिखा था, यहां पर कुछ और प्रदर्शित कर रहा है, ठीक है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। आपने एक वो लाइन सुनी होगी, आज लाइन बताता हूं मैं आपको, सुनो।
किस्मत से लड़ने में मजा आ रहा है दोस्तों, किस्मत से लड़ने में मजा आ रहा है दोस्तों, ये मुझे जीतने नहीं दे रही और मैं हार मान नहीं रहा। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, गर्मी लग रही है, सर्दी लग रही है, I don't care, आप हो साथ में, आप हो साथ में, बस। बोले आजकल गाना नहीं चल रहा है, तू है तो फिर मुझे क्या चाहिए, है ना, तो जब तू है तो फिर मुझे क्या चाहिए, सिंपल सी बात है। आओ जरा, विभिन्न अधिनियमों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर क्या करें, विचार करें। देशद्रोही बैठक अधिनियम, भारतीय समाचार पत्र अधिनियम, आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम और भारतीय प्रेस अधिनियम, ये आपसे पूछा गया है और आपको यहां पर बताना है कि इसमें से राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। ये स्पेशली किसके लिए? ये स्पेशली है हिंदी मीडियम के लिए। अभी चलते हैं अपन इंग्लिश मीडियम पे, तो फटाफट से पढ़ो और मुझे आंसर दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। What will be the correct answer of this particular question? जल्दी से बोल दो, गलत मत कर देना बेटा, गलत किए तो तुम गए, गलत किए तो तुम गए। जल्दी से मुझे बताओ। चलो डी बोला है गुरुजी धान, <laughs> आंसर तो जल्दी से फटाफट से जल्दी से मुझे बताओ। चलो आओ जरा देखो, देखो बेटा जब भी हम बात करते, देखो अब मैंने आपको क्या बताया, 1885 से लेके 1905 तक का जो फेज था वो कौन सा चल रहा था, वो चलता था नरमपंथियों का। 1905 से लेके और 1915 तक ये फेज कौन सा चलेगा, गर्मपंथियों का। और जैसे ही ये फेज प्रारंभ हुआ, जैसे ही ये फेज प्रारंभ हुआ तो बेटा ध्यान रखना यहां पर क्या किया, जो अंग्रेज अधिकारी थे उन्होंने उस पर रोकथाम लगाने की कोशिश की और इसीलिए यहां पर बहुत सारे जो एक्ट थे, अधिनियम जो थे उनको लाया गया। और उन अधिनियम में बेटा ध्यान रखना सबसे पहले क्या है, सीडीएस सीडीसीएस मीटिंग एक्ट जो है इसको लाया गया। और ये जो एक्ट था ये कब का था बेटा, ये था 1907 का, 1907 का था। पहली बात तो ये। दूसरी बात इंडियन न्यूज़पेपर एक्ट, ये बात बिल्कुल सही है, ये 1908 का था। क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट 1910 नहीं, ये 1908 का था, ठीक है। इंडियन प्रेस एक्ट 1910 का, जी हाँ बिल्कुल सही। तो दूसरा सही है और चौथा सही है, और इसका राइट आंसर बेटा क्या हो जाएगा, सी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। करेक्ट क्या हो जाएगा यहां पर, सी जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात का आपको यहां पर ध्यान रखना है।
ठीक है, सी जो है बेटा यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि पहला भी गलत है और तीसरा भी गलत है। पहला कब का है बेटा, 1907 का, 1907 का पहला है, ठीक है, और उसके बाद में कौन सा यहां पर 1908, यानी कि पहला तीसरा गलत, दूसरा चौथा सही, और इसलिए राइट आंसर बेटा यहां पर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। इस बात का भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। अब एक बात जरा मुझे बताओ, एक बात जरा मुझे बताओ, यहां पर ये जो 1908 1909 लिखा हुआ है, इस टाइम पर भारत का वायसराय कौन है, ये बता दो जरा मुझे फटाफट से, जल्दी से जल्दी से मुझे बता दो, इस टाइम पर भारत का वायसराय कौन है, ये आपको मुझे बताना है, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से। डाउट अड्डा, adda247 में है ये बैच सर? हाँ डाउट अड्डा, ये adda247 में ही है। आप जब वेबसाइट पर जाएंगे तो वहां पर आप जब परचेज करेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन हाँ, मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप इसको ऐप से परचेज करें तो वहां पर आपको 1% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। और कोड तो आपको पता ही है Y584, ठीक है। बहुत बढ़िया बेटा, शाबाश, वेल डन। अच्छा ध्यान रखना, जो लोग यहां पर क्या होता है, कभी-कभी आपको कंफ्यूज कर सकता है, लॉर्ड मिंटो बोल सकता है आपसे, क्या बोलेगा, लॉर्ड मिंटो तो बोलेगा, लेकिन मिंटो के साथ में एक चीज और ऐड कर देगा, क्या, मिंटो फर्स्ट मिंटो सेकंड। लो हम तो मिंटो ही याद किए थे, ये तो दो, एक और दो भी लगा दिए। अब तो बेटा अब आपको कंफ्यूज मत होना है, सीधी सी बात है, कौन सा आएगा, लॉर्ड मिंटो सेकंड, क्योंकि पहला कब था, पहला तो था ना ही 1808 के टाइम पर, जब रणजीत सिंह के साथ में संधि हुई थी, चार्ल्स मेटकाफ ने इस पर हस्ताक्षर किए थे। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ये समझ में आई बात, क्लियर है। दूसरा रहेगा यहां पर, सर जी मैंने पहले आंसर दिया था, बहुत बढ़िया दीप्ति, शाबाश बेटा, ऐसी मेहनत करते रहो तुम, ठीक है, जल्दी से IAS बन जाओगी, हार्डवर्क करते रहना बेटा, ठीक है। चलें आगे, आगे चले जरा, अगले क्वेश्चन को देखो जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात जो है वो आपसे की जा रही है, तो क्वेश्चन को पढ़ेंगे और मुझे आंसर देंगे कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन के निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। सुब्रमण्यम भारती ने स्वदेश गीतम लिखा। नंदलाल बोस, जिन्होंने भारतीय कला पर एक प्रमुख छाप छोड़ी, 1907 में स्थापित Indian society of oriental art द्वारा दी जाने वाली छात्रवृत्ति के पहले प्राप्तकर्ता थे। चित्रकला में रविन्द्रनाथ टैगोर ने भारतीय कला प्रदर्शन पर विक्टोरियन प्रकृतिवाद के वर्चस्व को तोड़ा और अजंता मुगल राजपूत चित्रकला से प्रेरणा ली। आपसे पूछा गया है, राइट क्वेश्चन आपको आंसर देना है, इसका करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा ये आप मुझे बताएंगे, ठीक है, क्लियर है। आगे चलें जरा, ये हिंदी मीडियम वालों के लिए है, आगे चलते हैं हम इंग्लिश मीडियम वालों के लिए। जल्दी से इसको देखो और मुझे आंसर दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या होना चाहिए। What will be the correct answer of this particular question. Kaushik Riyan कह रहे हैं डी, मधु पंडित कह रही हैं ए, पमित शर्मा का आंसर डी है, अफसाना खातून का आंसर डी है, विनय श्रीवास्तव का आंसर सी है, शिवाया का आंसर डी है, Mamta Chaudhary D, Neha Kumari D, Shekhar Kumar D, Ravikant Chaudhary का आंसर डी। चलो बहुत बढ़िया। यार ये ब्लर क्यों दिख रहा है तुमको? एक मिनट रुको जरा, टेक्निकल टीम को बुलाया जाता है। ब्लर क्यों दिख रहा है ये?
दूसरे चैनल पर तो सही चल रहा है यार। Good morning, good morning guys, good morning. Clear है ना? तो ये थोड़ा सा ना इसमें ब्लर दिख रहा है, बाकी कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि क्लियर है।
इस इस टीवी का उठ रहा हूँ।
अच्छा
ये जहाँ यही जा रहा है आपका बच्चे।
ये फाइनल, ओके ठीक, चलिए ठीक है, चलो ठीक है। देखो जरा बेटा, क्वेश्चन पूछा क्या, आंसर दे रहे हो क्या? आंसर दे रहे हो क्या? जल्दी से बोला, बता बता फटाफट से। बेटा जितने भी यहाँ पर IAS वाले चैनल पर बच्चे हैं ना, तो बेटा आप लोग के कमेंट में नहीं देख पा रहा हूं। आप लोग क्या करोगे, आप लोग आ जाओ यहां पर। कहां पर आना है? adda247 IAS PCS वाला जो चैनल है ना, उस पर आ जाओ आप। तो वहां पर आपको आपके क्वेश्चंस भी हैं, क्योंकि यहां पर मैं देख नहीं पा रहा हूं, एक ही स्क्रीन चल रही है। तो आप लोग यहां पर आ जाओ, तो मैं आराम से आपके यहां पर आंसर दे दूंगा। ठीक है, क्लियर है? चलो आओ बेटा जरा देखो, बेटा देखो, सुब्रमण्यम भारती रॉड स्वदेशम गीतम, ये बात बिल्कुल सही है। पहला नाम आप लोग ध्यान रखना, क्योंकि ऐसे प्रश्न यूपीएससी बहुत पूछता है, इसलिए मैंने इंक्लूड किया है। दूसरा, Nandlal Bose who left a major imprint of Indian art, ये बात बिल्कुल सही है। इनको सबसे पहले स्कॉलरशिप लेने वाले पहले व्यक्ति थे, ये बात बिल्कुल सही है। तीसरा, इन पेंटिंग रविंद्रनाथ टैगोर, ये स्टेटमेंट बेटा यहां पर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा यहां पर, गलत हो जाएगा। अच्छा गलत क्यों हो जाएगा? क्योंकि यहां पर रविंद्रनाथ टैगोर नहीं है, यहां पर अवनींद्रनाथ टैगोर है। कौन है? अवनींद्रनाथ टैगोर। इसीलिए ये तीसरा स्टेटमेंट यहां पर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और फिर आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, A will be the right answer, A यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहां पर राइट आंसर क्या होगा, ए जो है वो यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस बात का भी आपको यहां पर क्या रखना है, ध्यान रखना है। इस बात को आप लोग यहां पर भूलना मत, गलत मत होना, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है ना? क्लियर है ना? जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ, बात क्लियर है? ठीक है, क्लियर है ना? ठीक है। ये ऐसे क्वेश्चंस में ना मैं कलाकारी करता रहता हूं। क्या कलाकारी? अच्छा वाला यहां पर अवनींद्रनाथ लिखा था, मेरे दिमाग में खुराब बात आई नहीं, सिंपल हो जाएगा। और बच्चे बहुत देर से ना डी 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 लगा रहे हैं, तो वो भी इसका क्या लगाएंगे, इसका भी वो डी लगाएंगे। तो मैं क्या काम करता हूं, यहां पर अवनींद्रनाथ की जगह क्या कर देता हूं, रविंद्रनाथ टैगोर कर देता हूं। और तुमको तो थोड़ा सा सोचना चाहिए था, तुमको तो थोड़ा सा सोचना चाहिए था कि भाई यहां पर हमको क्या करना है, रब-, रविंद्रनाथ टैगोर पेंटिंग के साथ में क्या कर रहे हैं। हाँ कुछ लिखने वाली बात होती, लिटरेचर की बात होती तो चलो ठीक है मान भी लेते, पेंटिंग में क्या कर रहे हैं यार, थोड़ा तो सोचा करो, थोड़ा तो दिमाग का प्रयोग किया करो यार तुम लोग यार, कुछ भी मतलब, कुछ भी मतलब।
ठीक है, आगे चलें जरा, आगे चले ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। अगले क्वेश्चन को देखो जरा, अगले क्वेश्चन को देखो जरा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? स्वदेशी आंदोलन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। अक्टूबर 1906 में ख्वाजा सलीमुल्लाह, जिनका नाम क्या था, सलीमुल्लाह खान, के नेतृत्व में शिमला डेपुटेशन नामक मुस्लिम अभिजात वर्ग के एक समूह ने लॉर्ड मिंटो से मुलाकात की और मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र की मांग की। पहला पॉइंट तो यह कहता है आपसे। राज गोयल, एक क्वेश्चन बेटा सुन लो जो मैं तुमको बताना चाह रहा हूं। क्वेश्चन मेरा ये है कि जब आप फॉर्म भरते हैं, ठीक है, जब आप फॉर्म भरते हैं तो उसमें डेट होती है कि भाई इस डेट तक आपकी डेट जो है वो इतनी होनी चाहिए। तो अगर आप उसको पार कर पा रहे हैं तो, तो आप फॉर्म भर पाएंगे और नहीं तो नहीं भर पाएंगे। तो जब विज्ञप्ति जो आई है ना उसमें डेट लिखी होती है कि इससे लेके इस तक की एज, एज के बीच में आपकी उम्र होनी चाहिए। अगर होगी तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। ठीक है राज, बहुत देर से तुम प्रश्न पूछ रहे थे तो मैंने सोचा कि आपका आंसर दे दूं, आप लोग परेशान हो जाओगे। ठीक है, चलो ठीक है बेटा, ये हिंदी वाले बच्चों के लिए और चलते अपन यहां पर क्या इंग्लिश वालों के लिए। जल्दी से देखो फटाफट से राइट आंसर दो, जल्दी से राइट आंसर दो। अरे भाई साहब यार बाढ़ सी आ गई है यहां पर, तो क्या आ गई यहां पर? बाढ़ आ गई। किसकी बाढ़ आ गई? बाढ़ आ गई सर यहां पर सी की। की आ गई है? सी की बाढ़ आ गई है। ठीक है, किसकी बाढ़ आ गई है? सी की बाढ़ आ गई है। चलो देखें जरा कि क्या इसमें होना चाहिए। ठीक है, आओ जरा। In October 1906, a group of Muslim elites called the Simla Deputation, led by Khwaja Salimullah, meet Lord Minto and demanded separate electorate for the Muslims. And Gopal Krishna Gokhale also went to England to meet the Secretary of State for India, John Morley, to put Congress demand of self-governing system similar to that in the other British colonies like Australia, Canada. ये ध्यान रखना। अब सुनो जरा, गोपाल कृष्ण गोखले गए हैं कहां पर? स्टेट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। और secretary state, secretary of state की जो पोस्ट थी बेटा, आप लोग को यहां पर ध्यान रखना है, आप लोग को यहां पर ध्यान रखना है कि जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की पोस्ट जो थी वो अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम के द्वारा लाई गई थी। इस बात को आप लोग ध्यान रखना, गलत मत कर देना इस बात को, ठीक है। अच्छा, दूसरा ये बात बिल्कुल सही है कि 1906 में एक डेलीगेट जो ग्रुप था वो मिला था, एलाइट क्लास जो था वो मिला था, लेकिन उसकी जो अध्यक्षता की थी वो किसने की थी? उसकी अध्यक्षता की थी किसने बेटा? आगा खान ने।
किसने की थी? आगा खान ने उसकी अध्यक्षता की थी। इसीलिए यहां पर जो ख्वाजा सलीमुल्लाह जो है वो क्या हो जाएगा, यहां पर गलत हो जाएगा और राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ओनली दो, केवल दो जो है वो यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इस पॉइंट को आपको बेटा यहां पर ध्यान रखना है, ये आपसे गलत नहीं होना चाहिए। बात समझ में आई कि नहीं आई, जल्दी से मुझे बताओ। ये बात क्लियर हुई कि नहीं हुई, जल्दी से मुझे बताओ। देखो अगर यहां पर आगा खान होता तो ये सही हो जाता, लेकिन यहां पर क्या है, सलीमुल्लाह खान लिखा हुआ है और इस क्वेश्चन में भी मेरे द्वारा कलाकारी की गई थी। लिखा हुआ यहां पर क्या था, आगा खान ही था, लेकिन फिर मैंने उसको क्या कर दिया, संशोधित कर दिया और क्या कर दिया, सलीमुल्लाह। और बाकायदा जो उनका वास्तविक नाम था ख्वाजा सलीमुल्लाह, उसको भी मैंने इंक्लूड किया ताकि आप लोग पूरी तरीके से क्या हो जाए, कंफ्यूज हो जाए, और वो मैंने कर दिया। मैं अपने कार्य में क्या हुआ, सफल हुआ। बधाई दीजिए मुझे प्लीज एक बार, ठीक है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, आगा खान यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इसीलिए बेटा इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, दो। लेकिन अगर मान लीजिए आपसे पूछा जाए, अगर मान लीजिए आपसे यहां पर पूछा जाए, जी हां बिल्कुल सही, लॉर्ड मिंटो द्वितीय थे देवेश, बिल्कुल सही। अगर मान लीजिए आपसे यहां पर यह पूछा जाए कि मुस्लिम लीग के गठन का सबसे पहले विचार किसके मन में आया था, तब आपको आंसर क्या देना है, तब आपको यहां पर करेक्ट आंसर देना है सलीमुल्लाह खान। तब क्या बोलेंगे आप, सलीमुल्लाह खान। 1906 में ढाका में इसकी स्थापना जो थी की गई थी। इस बात का भी आप लोगों को यहां पर विशेष रूप से ध्यान रखना है, यह आपसे गलत नहीं होना चाहिए। बात यहां पर समझ में आई या नहीं, जल्दी से मुझे बताइए फटाफट से। पॉइंट आप सबको क्लियर हो रहा है या नहीं, जल्दी से मुझे बता दो। हिंदी में क्यों नहीं है सर क्वेश्चन, अर्चना गौतम पूछ रही है। देखो बेटा ये क्या लिखा है, क्या लिखा है, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, ठीक है, क्लियर है सर। मेरा कमेंट देखिए प्लीज। कमल कुमार देख तो रहा हूं बेटा, क्या हो गया, चलें आगे, आगे चलें। कॉन्ग्रेचुलेशन स्पर्श मधु ने भी मुझे कॉन्ग्रेचुलेशन। स्पर्श मधु आप आईएसपीसीएस वाले चैनल पे आओ, आपका कमेंट यहाँ दिखेगा नहीं, आप उस वाले चैनल पे आओ। भाई इस वाले पे जितने ही बच्चे हैं ना वो सारे के सारे कहां पर आ जाएंगे, वो सारे के सारे आईएसपीसीएस वाले चैनल पे आ जाओ, सारे के सारे, ठीक है, IAS वाले पे नहीं। चलो आगे चलें, अगले क्वेश्चन की बात करें। देखो जरा, चरमपंथी विचारधारा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है बेटा, विचार करना है। चरमपंथी मतलब एक्सट्रीमिस्ट की बात की गई है यहां पर। किसकी बात की गई है, एक्सट्रीमिस्ट की यहां पर बात की गई है। इस बात को आपको यहां पर क्या रखना होगा, ध्यान रखना होगा, ठीक है।
विदेशी शासन से घृणा, जनता की क्षमता पर विश्वास नहीं, लक्ष्य के रूप में स्वराज, प्रत्यक्ष राजनीति कार्यवाही और आत्म बलिदान की वकालत। ये चार स्टेटमेंट आपके सामने मैंने यहां पर क्या किए हैं, प्रस्तुत किए हैं। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, ये हिंदी वाले थे, अब ये चलते अपन इंग्लिश वालों के लिए। तो जल्दी से एक बार देख लो और मुझे आंसर दे दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। जल्दी से मुझे बताओ। नेहा ने बोला है ए, पमित शर्मा का आंसर सी है, अविनाश का आंसर सी है, नीरज कुमार का आंसर सी है, हिमांशु का आंसर सी है, वर्षा चौहान का भी आंसर आए, विनय श्रीवास्तव कह रहे हैं मुझे डी लग रहा है, ठीक है। यानी कि एबीसीडी सब कुछ चल रहा है यहां पर, है ना, एबीसीडी सब कुछ चल रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं है। आओ जरा मेरे साथ में, आओ जरा मेरे साथ में, देखो जरा। Consider the following statement regarding the extremist ideology. और एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी जो है वो कब से चल रही है? 1905 से लेके 1915। लीडर कौन है? लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पॉल, अरविंदो घोष, ये सब कुछ इसमें क्या है, शामिल है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। हेटेड फॉर फॉरेन रूल्स, ये बात बिल्कुल सही है भाई साहब, जो विदेशी शासक थे उनसे घृणा करते थे, ये बात बिल्कुल सही है, मानेंगे इस बात को, करेक्ट बात है। दूसरा, not belief in the capacity of mass, ये बात यहां पर क्या हो जाएगी बेटा, गलत हो जाएगी। ये वाली बात यहां पर क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, because they believe in the capacity of mass. वो जो भीड़ होती थी, जो जनता थी, उसमें उसकी जो क्षमता थी उसमें बिलीव करते थे, उसमें विश्वास करते थे। स्वराज एज अ गोल, बिल्कुल सही बात है, स्वराज एज अ गोल। और advocacy of direct political action and self sacrifices, बिल्कुल बात सही। तो यहां पर यह भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। तो एक तीन चार यानी कि सी वाले जो हैं, सी वाले मेरे साथ जितने जुड़े हुए हैं उन सबका आंसर तो यहां पर क्या है, सही है, और बाकी सारे जो है उनका आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्योंकि अगर मान लीजिए यहां पर नॉट नहीं लगाया होता, पहले यहां पर नॉट नहीं था, यहां पर नॉट नहीं था, ये नॉट भी लगाया गया है, इस नॉट को भी लगाया गया है। आप विश्वास नहीं मानेंगे, मैं आपको आज बता देता हूं, सुबह पूरे पांच बज के पचास मिनट तक आपकी ये सारे क्वेश्चंस को डिजाइन किया गया है मेरे इन हाथों के द्वारा। अब आप ये मत बोल देना कि सर ये हाथ हमको दे दो ठाकुर, ये हाथ किसी को नहीं मिलेंगे, या फिर जिस प्रकार से शाहजहां ने हाथ कारीगरों के हाथ कटवा दिए थे, ऐसा भी मैं नहीं होने दूंगा। लेकिन हाँ, ये वास्तविकता है कि बहुत मेहनत के द्वारा, संशोधन करने के द्वारा आपके सामने ये प्रश्न जो है प्रस्तुत किए गए हैं। ध्यान रखना इस बात का। अदरवाइज आप लोग देखते हैं बहुत सारे क्वेश्चंस आपको नेट पे मिल जाते हैं, वहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर दो, पढ़ा दो, जो तुमको करना हो वो करो, मेरा तो काम हो गया। लेकिन ऐसा नहीं है, आप लोग बहुत उम्मीद लेके विश्वास के साथ में इस क्लास में मेरे साथ जुड़ते हो और आपके साथ में दीपेश, मतलब यहाँ मैं कम से कम आपके साथ में ईमानदारी के साथ में यहाँ पर आपके साथ में काम करूँ।
ठीक है, क्लियर है, चलें आगे, आगे चलें, चलिए ठीक है, क्लियर है। तो बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा यहां पर 1 3 4। समझ में आया क्या? मगज में आया क्या? चलें आगे, चलो आगे देखो जरा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात। हाँ भाई, मार्ले मिंटो सुधारों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है, विचार करना है। जो मार्ले मिंटो के जो, जो सुधार थे उनके बारे में आपको क्या करना है, यहां पर चर्चा करनी है। सुनो जरा, वायसराय की कार्यकारी परिषद में दो भारतीय होंगे शामिल। चुनाव की प्रणाली जो थी वो क्या थी, अप्रत्यक्ष थी, और मुसलमानों के लिए प्रत्यक्ष निर्वाचन की शुरुआत जो थी वो यहां पर की गई। यानी कि मार्ले मिंटो की बात की गई है। और मार्ले मिंटो जो है वो कब आया था बेटा? वो आया था 1909 में, 1909 में आया था। लॉर्ड मॉर्ले कौन है? आपके भारत के स्टेट ऑफ सेक्रेटरी हैं, और मिंटो कौन है? आपके भारत के वायसराय हैं। इस बात को आप लोग ध्यान रखना है। अब ये जो बात है, कमल, कमल, कमल तुम हो या चले गए बेटा? अगर हो तो जरा अपनी उपस्थिति दर्ज कराओ। गुस्सा तो नहीं हो मुझसे, नाराज तो नहीं हो? चले ठीक है। ये हिंदी मीडियम वालों के लिए है, ये हिंदी मीडियम वालों के लिए है। और अब चलते हैं अपने यहां पर इंग्लिश मीडियम वालों के लिए। चलो इंग्लिश में दिखाओ, देखो इंग्लिश में देख लो तुम बेटा इंग्लिश में। चलो ठीक है। Sir, you are very great person for teaching world and I salute to your struggle and your teaching style. Thank you so much Pushpendra, thank you so much. मुझे सिर्फ आपसे यहां पर क्या चाहिए, मुझे आपसे चाहिए यहां पर अभी आपका लाइक, आपका शेयर और इसके साथ साथ में आपके प्यारे से कमेंट। और उसके बाद में जब वीडियो पूरी हो जाए तो उसके बाद में जितने भी लोग हैं अपना अपना एक एक विचार जो है वो मेरे बारे में प्रस्तुत कर देना। बस उसमें अपन क्या हो जाएंगे, उसमें अपन खुश हो जाएंगे, मेरी मेहनत जो है वो सफल हो जाएगी। ठीक है, आओ जरा। So consider the following statement regarding Morley Minto reforms. Morley Minto सुधार के बारे में यहां पर चर्चा की गई बेटा, ध्यान रखना। Two Indians to be on viceroy executive council, पहला स्टेटमेंट आपसे कहता है ये। System of election was indirect, दूसरा क्वेश्चन कहता है ये। और separate electorates introduce for Muslim, ये बात भी बिल्कुल सही है। यानी कि जो चुनाव थे वो कैसे थे, इनडायरेक्ट थे, और इसके साथ साथ मुसलमानों को यहां पर प्रत्यक्ष निर्वाचन भी दिया गया था। इसका मतलब दूसरा तो सही है और तीसरा तो सही है, लेकिन पहले में थोड़ी सी गड़बड़ लग रही है। और पहले में गड़बड़ क्या है, पहले में सबसे बड़ी गड़बड़ यहां पर यह है कि जो यहां पर टू लिखा हुआ है ना, ये कितना लिखा था, ये लिखा था वन, जिसको मैंने क्या कर दिया, जिसको मैंने कर दिया टू, और इसीलिए ये स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। और इसीलिए यहां पर राइट आंसर जो है बेटा वो क्या हो जाएगा, B will be the right answer, B यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। तो जितने भी बी वाले हैं, जितने भी बी वाले हैं वो चैट बॉक्स को कर देंगे लाल, और जितने भी ए सी डी हैं, जितने भी ए सी डी है वो कर देंगे नीला। बी वाले करेंगे लाल और ए सी डी वाले करेंगे नीला, तभी तो पता चलेगा ना कि मेरा देश है रंगीला, मेरा देश है रंगीला। ठीक है, क्लियर है बात? जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ, बात क्लियर है कि नहीं है? बात क्लियर है ना यार? चले क्या आगे? सर हम लोग का आंसर नहीं देखा क्या? नेहा मैं, अच्छा तुम तो यहां थी, तुम वहां कहां पहुंच गई? तुमसे भाई साहब मैंने वहां के लोगों को यहां बुलाया, कुछ लोग यहां से वहां पहुंच गए। ऐसा नहीं, वहीं चलो अपने घर, घर चलो वापस। ठीक है, तो बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो और तीन, दो और तीन यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। यही तो वो टाइम है ना जब यहां पर जो अंग्रेजों की फूट डालो और शासन करो की नीति जो थी, यानी कि 1905 में जो बंगाल विभाजन हुआ था, उसके बाद में 1906 में जब मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी, और मुस्लिम लीग के कुछ लोग किससे जाके मिले थे? लॉर्ड मिंटो से, जिन्होंने क्या मांगी थी? पृथक निर्वाचन की मांग मांगी थी। उस मांग को यहां पर क्या कर लिया गया? पूरा कर लिया गया इस मार्ले मिंटो एक्ट में 1909 में। और इसके साथ साथ में एक भारतीय को भी यहां पर शामिल किया, और यहां पर कितने लिखे हैं? दो। इसलिए दूसरा तो सही है, तीसरा सही है। और चुनाव कैसे थे? इनडायरेक्ट थे, अप्रत्यक्ष थे। दूसरा भी सही, तीसरा भी सही, इसीलिए बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो और तीन। समझ में आई बात? समझ में बात आ गई आपको? क्लियर है ना? आगे चलें जरा बेटा, आगे चलें, अगले क्वेश्चन की बात करें क्या? अगले क्वेश्चन की चर्चा करें क्या? जल्दी से देखो फटाफट से अगला क्वेश्चन जो है वो क्या कहता है। बहुत टाइम के बाद में इस पूरे सेशन का, मुझे लगता है कि इस पूरे सेशन का सबसे आसान सवाल आपके सामने है। तो जितने भी लोगों का गलत हुआ था, एक बार यार इसको सही कर लो, ताकि आपको भी थोड़ी सी शांति जो है वो अंदर मिल जाए कि भाई देखो मेरा आंसर भी क्या हो गया, सही हो गया, कि मेरा आंसर भी क्या हो गया, सही हो गया। तो एक बार दिल खोल के जोर से सारे लोग उसको क्या कर देंगे, सही कर देंगे। किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। इसको तो कम से कम मत गलत मत करना, इसको तो गलत मत करना कम से कम। ठीक है, क्लियर है? और बेटा सुनो एक बार, सुनो एक काम करो, जो लोग मेरे साथ में यहां पर जुड़े हुए हैं ना, वो लोग क्या करेंगे, एक बार सेशन को शेयर करके ना 200 पार कराएंगे यार। ठीक है, तो जो भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, टोटल 172 लोग मेरे साथ में हैं, टोटल 172 लोग हैं। ये सारे लोग अपने अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर आज इस, इस, इस सेशन की लिंक लगा लो। तो आज का जो रिकॉर्ड है वो हमको पार करना है। पिछली बार मैंने 272 पढ़ाए थे, 272 थे नहीं 242 थे, सॉरी 242 थे। तो वो रिकॉर्ड आज तोड़ना है। तो एक बार सारे लोग क्या करेंगे, सेशन को शेयर जरूर करेंगे सारे लोग। ठीक है, आओ जरा मेरे साथ, ठीक है आओ।
रोलेट एक्ट की बात की जा रही है भाई 1919 की चर्चा करेंगे। साइमन कमीशन की बात कर लो भाई 1928 में इंडिया आया था। बंगाल के विभाजन की बात कर लेते हैं 1905 में हुआ था। मोर्ले मिंटो जो था वो आया था 1909 में, ठीक है। तो सबसे पहले क्या पूछ रहा है ये, आरंभ से पूछ रहा है ना, आरंभ है प्रचंड, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आएगा बेटा, सबसे पहले आएगा तीन, उसके बाद में आएगा चार, उसके बाद में आएगा एक, उसके बाद में आएगा दो, यानी कि करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। D will be the correct answer. D जो है वो यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। डी यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तीन चार एक दो यहां पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। दीपेश सर का लाडला बेटा उस चैनल से उठ के इधर आ जा, दूसरे वाले पे आ जा मेरा मुन्ना, कब से तुझे देख रहा हूं, कब से तेरा इंतजार कर रहा हूं मैं, पलके बिछा के बैठे थे रास्ते पे यार के, जल्दी जरा फटाफट से भग के आओ, ठीक है, क्लियर। तो बेटा यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीन चार एक दो यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो, और जिन लोगों का ये क्वेश्चन सही हो गया है ना वो ज्यादा खुश ना हो, मेरी नजर में वो ज्यादा खुश ना हो। क्यों? क्योंकि यार ये तो पता है कौन सही कर देगा, जो कांस्टेबल की तैयारी कर रहा है ना टेंथ पास, वो उसको सही कर देगा। तो जिन लोगों का खसुआ है वो ज्यादा अपने आप को प्रफुल्लित ना समझे। इससे पहले जो सही हुए थे उन लोगों का मेरा सल्यूट है, वो लोग बिल्कुल बढ़िया कर रही मेहनत कर रहे हैं एकदम कड़क, ठीक है, क्लियर है। चलो सर मार्ले मिंटो थोड़ा एक्सप्लेन कर दो, सेम तो S M twenty four collection पूछ रहे हैं, ठीक है बेटा सुनो जरा। देखो 184 हो गए हैं, 16 और चाहिए, जल्दी से फटाफट से एक बार शेयर करो और 200 पार करो इसको जल्दी से। देखो सपोर्ट तो करते हो ना, प्यार तो करते हो ना, जल्दी से मुझे बताओ करते हो कि नहीं करते हो, और करते हो तो फिर उसको प्रूफ करो आज। प्यार झूठा सही दुनिया को दिखाने आ जा और तू किसी और से मिलने के बहाने आ जा। आओ जरा मार्ले मिंटो की बात कर लेते हैं। देखो हुआ क्या यहां पर कि अठारह सौ अट्ठावन में आप लोग जानते हैं कि भाई लॉर्ड कैनिंग जो थे वो वायसराय बने, जो शक्तियां थी वो कहाँ चली गई, वो शक्तियां धीरे धीरे छिनकर ब्रिटिश क्राउन के पास चली गई। अब ब्रिटिश क्राउन के पास में जैसी शक्तियां जाती हैं तो आप लोग एक बात को ध्यान रखना, 1773 से लेकर अठारह सौ तिरपन तक के जितने एक्ट बने हैं वो सारे के सारे कैसे थे बेटा, वो सेंट्रलाइज्ड थे। कैसे थे? सेंट्रलाइज्ड यानी केंद्रीकृत। अठारह सौ अट्ठावन के बाद में जितने एक्ट बने हैं वो सारे के सारे कैसे थे, वो डिसेंट्रलाइज थे यानी कि विकेंद्रीकृत थे। उसके बाद में यहां पर क्या हुआ कि जब 1905 में 1905 में जब बंगाल का विभाजन किया गया तो कुछ ऐसे लोग जो थे, कुछ ऐसे लोग जो थे वो ये चाहते थे कि हाँ बंगाल का विभाजन हो, और उन्हीं सारे लोगों ने मिलकर किसका स्थापना कर ली, मुस्लिम लीग की स्थापना कर ली। वहीं पर एक बोल सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट या कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के लिए एक एक्ट लाया गया जिसको हम इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 बोलते हैं, भारत परिषद भारत परिषद अधिनियम 1909 बोला जाता है। इसके साथ साथ में इसको मार्ले मिंटो सुधार भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि उस टाइम पर जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे उनका नाम था लॉर्ड मार्ले, और जो यहाँ के वायसराय थे उनका नाम क्या था, लॉर्ड मिंटो द्वितीय, ठीक है। इस प्रोविजन के द्वारा स्पेशली यहाँ पर भारत में इनडायरेक्ट इलेक्शन जो थे उनको लागू किया गया।
एक भारतीय सदस्य जो था उनको भी शामिल किया गया, मुसलमानों को यहां पर क्या किया गया, अलग से प्रतिनिधित्व दिया गया। और इसके साथ साथ में जो विधायी प्रक्रिया होती है, विधायी प्रक्रिया होती है, जैसे बजट की डिस्कशन की बात हो गई, उन सारी चीजों को भी यहां पर मॉर्ले मिंटो एक्ट के द्वारा प्रदर्शित किया गया था। इस पॉइंट को भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, इस पॉइंट को भी आपको यहां पर कवर कर लेना है। बात समझ में आई? जल्दी से मुझे बताओ, पॉइंट क्लियर है कि नहीं है? जल्दी से बोलो यार, जल्दी से मुझे बताओ, बात क्लियर है कि नहीं है? आगे चलें क्या? आगे चलें क्या? हाँ अभी ठीक है, बहुत बढ़िया, आ गया मेरा भाई मुन्ना, आ गया मेरा मुन्ना, दिव्य सर का लाडला आ गया बेटा, ठीक है। चले आगे, सबको समझ में आ गया ना बेटा, कोई दिक्कत तो नहीं है? सर आपकी क्लास में आपके मूड कतई गजब का हो जाता है। मम्मा बोल रही हैं असो कम पढ़ाओ ज्यादा। <laughs> चलो आगे चले क्या? ये क्वेश्चन तो कर लिया ना अपन ने, हाँ कर लिया इसको तो। आगे देखो, consider the following statements, consider the following statements की यहां पर चर्चा, यहां पर बात जो है वो की गई है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो एक बहुत बढ़िया लाइन मैं आप लोग के लिए बोलना चाहता हूं, पुष्पेंद्र ने वैसे डेडिकेटेड की है, लेकिन मैं आप लोगों को यहां पर सुना देता हूं। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुंदर भी आएगा। थक थक हार के ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो बेटा आप हमेशा अपने आप को आप पॉजिटिव रखिए। ये दुनिया बहुत डैश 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 है, ठीक है, आगे तो आप समझदार हैं ही, ठीक है। तो भाई सब आप कितना भी महत्व दीजिए, कितना भी आप किसी चीजों को आप सेक्रीफाइस कीजिए, उनका कोई मतलब नहीं निकलता है। ये दुनिया सिर्फ अपना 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 देखती है, स्वार्थ, अपना स्वार्थ देखती है। ध्यान रखना इस बात का। और ये एक्सपीरियंस है, अनुभव बता रहा हूं, फ्री में, पैसे नहीं ले रहा, कोई फीस नहीं ली है मैंने, ठीक है। आगे चलो, चलो आगे चलें क्या, आगे चले क्या? Anushilan Samiti was launched on 24th of March 1902 by Barindra Kumar Ghosh, Jatindra Nath Banerjee and Parma, Pramathanath Mitra. It was headed by Barindra Kumar Ghosh, younger brother of Sri Aurobindo Ghosh, है ना? It April 1906, an inner circle with Anushilan Samiti, Barindra Ghosh, Bhupendra Nath Datta started the weekly Yugantar. Answer दीजिए फटाफट से, क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा?
तो सर क्या हम आप पर भी विश्वास करें या नहीं? ये अच्छी बात थी, ये अच्छी बात थी। मतलब यवित ने तो भाई मुझसे ही बोल दिया। <laughs> मतलब, मतलब आप देख रहे हो, मैंने अभी यहां पर क्या दिया, एक ज्ञान दिया और वो ज्ञान को मुझ पे इंप्लीमेंट कर दिया। तो यवित पता क्या बोल रहा है, यवित बोल रहा है कि सर बताओ आप पर विश्वास करें कि नहीं, आप विश्वास करने लायक हो या नहीं। तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने बोला था, है कि नहीं? चलो ठीक है, लो भाई हिंदी वाले देख लो। अबे इसका हिंदी कहाँ गया, इसका हिंदी गायब कर दिया क्या? लो इसका हिंदी गायब है भाई साहब। अच्छा नींद में तो पेपर पर आया तो हिंदी तो गायब हो गई। सुनो जरा बता देता हूं आपको क्या बोलेंगे बेटा। एक समिति है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है अनुशीलन समिति। क्या नाम है? अनुशीलन समिति, जिसकी स्थापना 1902 में की गई थी। ठीक है, 1902 में बारिंद्र कुमार घोष, जतिंद्रनाथ बनर्जी, इन सारे लोगों के साथ में इसकी स्थापना की गई थी, जिसमें इनके साथ में अरविंदो घोष भी थे। अरविंदो घोष के छोटे भाई थे ये। इसी के साथ में ऑर्गेनाइजेशन और बनती है अनुशीलन का ही, और वहां पर एक पेपर जो स्टार्ट किया जाता है इसका नाम क्या होता है, जिसका नाम होता है युगांतर। क्या नाम होता है जिसका, जिसका नाम होता है युगांतर। ठीक है, क्लियर। तो इसीलिए बेटा ध्यान रखना, यहां पर पहला स्टेटमेंट जो है वो भी सही है और दूसरा स्टेटमेंट क्या है वो भी सही है। इसीलिए बेटा आपको ध्यान रखना है कि यहां पर करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, C will be the right answer. C यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। बात समझ में आई है नहीं आई, जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ। अरे मेरे भाई, ये जितने भी बच्चे यहाँ पर IAS वाले चैनल पर हैं, मैं आप लोगों से यहाँ पर रिक्वेस्ट करता हूं कि कृपया करके adda247 IAS PCS channel पर जाएं और वहां पर ज्वाइन करें, ताकि हम लोग जो टारगेट सोच रहे हैं 200 पार करने का वो हो जाएगा। तो आप लोग यहां पर जो 30-32 लोग हो ना IAS वाले चैनल पे मेन पर, यहां से उठ के इस पे आ जाओ, IAS पीसीएस वाले पे आ जाओ बेटा सारे लोग, उसको ज्वाइन कर लो, सर्च कर लो यूट्यूब पर adda247 IAS पीसीएस, उस पर जाके ज्वाइन करो फटाफट से। चलो जल्दी उधर आओ फटाफट से सारे लोग इधर से। चलो ठीक है बेटा, तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, C will be the correct answer, C यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखो। महाराष्ट्र में सबसे पहले क्रांतिकारी गतिविधि अठारह में वासुदेव बलवंत फड़के द्वारा रामोसी किसान सेना का संगठन किया गया था। इस पॉइंट को आपको ध्यान रखना है।
दूसरा, सावरकर और उनके भाई ने 1899 में एक गुप्त समिति जिसका नाम क्या था, मित्र मेला का आयोजन किया 1899 में। और इस मित्र मेला का यहां पर अभिनव भारत जो था उसमें क्या हो गया, विलय हो गया। उसमें क्या हो गया था, विलय हो गया था। ये आपसे यहां पर पूछा गया है। तो जल्दी से आप मुझे बताओ कि इसका राइट आंसर जो है, इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। What will be the correct answer of this particular question. हाँ यार ये सही कह रहे हो, लेकिन भेजें कैसे? एक मिनट जरा, एक मिनट का टाइम देना जरा मुझे, है ना बेटा, एक मिनट का टाइम देना, जाना नहीं किसी को भी। चलो ठीक है, अब बेटा ध्यान रखना इसका आंसर, सुनो जरा मेरी बात को सरना। <laughs> ठीक है, हाँ तो बेटा एक बार बस सेशन को आप लोग क्या कर दो, शेयर कर दो फटाफट से, ठीक है। सारे लोग क्या करेंगे, सेशन को एक बार शेयर जरूर करेंगे जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं। सुनो जरा, अब सुनो, अगर मान लीजिए आपसे यहां पर पूछा जाए कि भारत में जो क्रांतिकारी आंदोलन या मैं बोल सकता हूं जो विद्रोही जो शुरुआत जो थी वो कहां से हुई थी, तो बेटा ध्यान रखना वो अठारह में वासुदेव बलवंतराव फड़के जो था उनके द्वारा प्रारंभ हुआ था महाराष्ट्र में, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। सावरकर और उनके भाई ने 1899 में एक गुप्त समिति मित्र मेला गठन किया था जिसका उन्होंने विलय कर दिया किसमें, अभिनव भारत में। तो बेटा ध्यान रखना, अभिनव भारत जो है, अभिनव भारत की स्थापना कब हुई थी बेटा, 1904 में, 1904 में इसकी स्थापना की गई थी। जिस प्रकार से मैजनी ने, जिस प्रकार से मैजनी ने इटली में, इटली में यंग इटली की स्थापना की थी ना, किसकी, यंग इटली की, ठीक है। उसी प्रकार से यहां पर विनायक दामोदर सावरकर ने क्या किया, यहां पर स्थापना किसकी, अभिनव भारत की की थी। इसीलिए पहला स्टेटमेंट भी यहां पर क्या है, सही है, और दूसरा स्टेटमेंट भी यहां पर क्या है, सही है। इसीलिए बेटा आपको ध्यान रखना है, जो परफेक्ट आंसर, जो राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, C will be the right answer, C यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। हाँ बिल्कुल सही, डाउट अड्डा, बहुत बढ़िया, तुम यहां पर आ गए सारे लोग बेटा, यहीं पर आ जाओ अब, ठीक है ना, बहुत बढ़िया, शाबाश। तो यहां पर राइट आंसर बेटा क्या हो जाएगा, C will be the right answer, C यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको यहां पर ध्यान रखना है। बात क्लियर है ना सबको, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है?
बिल्कुल मानना पड़ेगा यार, मानना पड़ेगा। अरे भाई आपके अंदर की भी कैपेबिलिटी, आप भी कर सकते हो पुष्पेंद्र, बस अपने अंदर दम रखना, यहां अग्नि धधकती रहनी चाहिए बस। मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में सही, मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग बस आग जलनी चाहिए, हो कहीं भी आग बस आग जलनी चाहिए। बात क्लियर है? आगे चले, आगे चले। चलो बेटा यूपीएससी डब्ल्यू, बेटा तुम इतनी देर से कहां थे ये बताओ, है इतनी देर से कहां से? चलो आओ जरा देखो जरा अगला क्वेश्चन देखो। अच्छा ये तो इंग्लिश मीडियम वालों के लिए था भैया, इंग्लिश मीडियम वाले जो देखना चाहते हैं उसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो आराम से, और आप मुझे बता देना फिर, ठीक है, ताकि मैं आगे बढ़ूं, फिर फिर मैं आगे बढ़ता हूं। आगे चलें, आगे चलें। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है बेटा, विचार करना है। अजीत सिंह जिन्होंने लाहौर में चरमपंथी यानी कि गरमपंथी अंजुमन ए मुहिस्बान ए वतन को उसकी पत्रिका भारत माता के साथ संगठित किया था, एक पॉइंट तो ये हो जाएगा। दूसरा, सावरकर और हरदयाल जैसे क्रांतिकारी इंडिया हाउस के सदस्य बने थे। अच्छा, दूसरा, 1906 में लाला लाजपत राय और सूफी अंबा प्रसाद द्वारा स्थापित भारत माता सोसाइटी ने जो आपका स्वतंत्रता संग्राम था उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब आपसे यहां पर पूछा गया है, क्वेश्चन को पढ़ो और मुझे आंसर दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। What will be the correct answer of this particular question, इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ये आपको मुझे यहां पर बताना है। जल्दी से इसको पढ़ लो और पढ़ने के बाद मुझे आंसर दे दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। ठीक है, एक और तीन बोल रहे हैं भाई, सी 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 चल रहा है, C B C B C B चल रहा है। दीप शिखा पूछ रही है सर इसका पीडीएफ कहां मिलेगा? पीडीएफ मिलेगा आपको दीपेश सर के पास। दीपेश सर का लाडला भी सी कह रहा है, बहुत से लोग यहां पर सी कह रहे हैं। ठीक है, बहुत से लोग यहां पर क्या कह रहे हैं बेटा, सी कह रहे हैं। चलो देखो जरा, सुनो, अजीत सिंह बिल्कुल सही है। भगत सिंह के जो चाचा जी जो थे ना अजीत सिंह, उनके द्वारा यहां पर अंजुमन ए मुहिस्बान ए वतन की स्थापना की गई थी। कहां पर? लाहौर में। तो पहला स्टेटमेंट तो यहां पर क्या है, सही है। और इनके द्वारा एक जनरल भी था जिसका नाम क्या था, भारत माता, ये बात बिल्कुल सही है। अब चलते हैं यहां पर, revolutionaries such as Savarkar and Hardayal became the member of India House. और आप लोग जानते हैं कि इंडिया हाउस की स्थापना बेटा किसने की थी? इंडिया हाउस की स्थापना 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा, क्या नाम था उनका? श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा 1905 में की गई थी। कहां पर की गई थी बेटा? लंदन में की गई थी। इस बात को भी आप लोग को यहां पर ध्यान रखना है। यानी कि दूसरा स्टेटमेंट आप लोग देखेंगे तो सावरकर और हरदयाल जो थे, लाला हरदयाल का नाम आपने सुना होगा ना, ये दोनों व्यक्ति इसमें शामिल थे, ये बात बिल्कुल सही है। अब आते हैं तीसरे पर, the Bharat Mata society founded by Lala Lajpat Rai and Sufi Amba Prasad in 1906 played a significant role in the India struggle for independence. और तीसरा स्टेटमेंट भी यहां पर क्या है, सही कहता है, यानी कि एक दो तीन करेक्ट आंसर जो है बेटा यहां पर क्या हो जाएगा, D will be the right answer, D यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से, जल्दी से मुझे बताओ, ठीक है बेटा। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा यहां पर डी, यानी कि तीनों ही स्टेटमेंट यहां पर क्या है, सही है। हाँ बिल्कुल सही वर्षा। गदर पार्टी की स्थापना 1913 में सैन फ्रांसिस्को के द्वारा, सैन फ्रांसिस्को में लाला हरदयाल के द्वारा की गई थी। और सोहन सिंह भाकना, क्या नाम था उनका, सोहन सिंह भाकना जो थे वो इसके पहले अध्यक्ष थे। इस बात को भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। ये प्रश्न भी आपसे गलत जो है वो नहीं होना चाहिए, ये आपसे छूटना नहीं चाहिए, इस बात का विशेष रूप से आप लोग ध्यान रखें, ठीक है। बात क्लियर है? जल्दी से मुझे बताओ। अरे भाई तुमको सबको जिसको भी पीडीएफ चाहिए वो आप लोग सर्च कर लो, आप लोग सर्च कर लो। क्या सर्च करोगे? दीपेश सर। आप लोग ये सर्च करोगे, आपके पास में पीडीएफ जो है पहुंच जाएगी। और मैं कोशिश करूंगा कि आपको आंसर के साथ में दूं, आपको आंसर सर आंसर के साथ में दूं, इस बात की मैं कोशिश करूंगा। अदरवाइज आपको ये वाली पीडीएफ तो पूरी मिली जाएगी, ठीक है। और बेटा सेशन को एक बार लाइक और शेयर करो यार, पहले तो नंबर यार हमको इंक्रीज करने थे या डिक्रीज करने थे, ये तो भूल गए तुम लोग। अरे मैंने इंक्रीज करने को बोला था, डिक्रीज करने को नहीं। तो शेयर करो बेटे एक बार पहले सारे लोग जितने भी हैं ना, है ना, फटाफट से एक बार शेयर करो जल्दी से सारे लोग। रिकॉर्ड तोड़वाना है ना आप लोगों को कि नहीं तोड़वाओगे आज? जल्दी से बोलो फटाफट से, आज रिकॉर्ड टूट जाना चाहिए, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। चलो टेलीग्राम पर, जी हाँ, चलो चलो भाई अगला क्वेश्चन देखो जरा। निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना। अच्छा देखो एक चीज आपने देखी, एक चीज आपने देखी, हमने कहानी कहां से स्टार्ट की थी? कांग्रेस की स्थापना से 1885 से। बोलो यस और नो। की थी ना 1885 से? पहला क्वेश्चन वही था ना, लॉर्ड कर्जन वाला था ना, डफरिन वाला, सॉरी डफरिन वाला था। और 1885 से क्वेश्चन का लेवल बढ़ाते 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 अपन कहां पर आ गए? 1915 में आ गए। बोलो यस और नो, यस और नो, है ना। सिस्टमेटिक वे में जब तैयारी करते हैं ना तो पढ़ने में भी मजा आता है और पढ़ाने में भी मजा आता है। कंसेप्ट भी क्लियर हो गए हो। मुझे लगता है कि मैं आपको पढ़ा पा रहा हूं, मैं आपको नई चीजें सिखा पा रहा हूं, मैं आपको नई चीजें बता पा रहा हूं। बोलो यस और नो, सच्चाई है या नहीं? जल्दी से मुझे बताओ, है कि नहीं सच्चाई है?
ठीक है, सुनो, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के लिए बर्लिन समिति की स्थापना 1915 में वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, भूपेंद्रनाथ दत्ता और लाला हरदयाल के द्वारा की गई थी। इस पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। दूसरा सबसे उल्लेखनीय घटना 15 फरवरी 1915 को सिंगापुर में जामादार चिश्ती खान, जामादार अब्दुल गनी और सूबेदार दाऊद खान के नेतृत्व में पंजाबी मुस्लिम पांचवी लाइट इन्फेंट्री और 36वीं सिख बटालियन द्वारा की गई थी। इस पॉइंट को आपको यहां पर ध्यान रखना है। अब आप मुझे बताइए कि इसमें से राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। ये हिंदी इंग्लिश वालों के लिए दोनों के लिए उपलब्ध है। ये हो जाएगा किसमें, ये है हिंदी वालों के लिए और आगे चलते हैं अपन इंग्लिश वालों के लिए। तो फटाफट से एक बार पढ़ लो और मुझे आंसर दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, जल्दी से मुझे बताओ। गुड मॉर्निंग साहिबा, हरिओम गुप्ता बेटा क्लास अभी चलेगा प्रभु इच्छा तक, जब तक भगवान चाहेंगे तब तक क्लास चलेगा, ठीक है। अगर ये नंबर इंक्रीज होते रहे, अगर ये नंबर इंक्रीज होता है तो क्लास बेटा आज बंद नहीं होने के, ध्यान रखना। आज मैं भी क्रांति लिख दूंगा, यहाँ पे बोर्ड पे लिख दूंगा क्रांति। सर जी मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट करवा दीजिए प्लीज, ठीक है। सीटू कोशिश करेंगे, क्या कहते हो सर? ईपीएफओ में सिर्फ मॉडर्न हिस्ट्री आता है ना, मैं पढ़ लिया हूँ। यूपीएससी प्रिया शर्मा, चलो बहुत बढ़िया सर, मैंने सर्च किया था। चलो अगले क्वेश्चन की बात करें। चलिए क्रांतिकारी दीपेश सर की जय हो। स्पर्श मधु कहाँ थी तुम? चलो बेटा ध्यान रखना, बर्लिन कमेटी जो है ये बात बिल्कुल सही है कि इसकी स्थापना 1915 में हुई थी। किसके द्वारा? जो जर्मनी का हम बोल सकते हैं कि जो विदेश मंत्रालय था उसकी सहायता से। और इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है जिम्मरमैन योजना। क्या बोलते हैं? जिम्मरमैन योजना इसको बोला जाता है। इस बात, इस पॉइंट को भी आप लोग ध्यान रखना, जिम्मरमैन प्लान इसको बोला जाता है। तो पहला स्टेटमेंट तो यहां पर क्या है, सही है, ठीक है। और दूसरी बात आप लोग यहां पर ध्यान रखना कि 1915 में, 1915 में सिंगापुर में भी एक पहले सैनिक विद्रोह जो था वो हो चुका था। 1915 में एक सैनिक विद्रोह जो था वो यहां पर हो चुका था, 1946 के जो नेवी ने विद्रोह किया था उससे पहले। तो पहला स्टेटमेंट भी सही है और दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, यानी कि दोनों स्टेटमेंट जो है वो यहां पर क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। तो परफेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा बेटा, बोथ वन एंड टू, यानी कि पहला और दूसरा दोनों यहां पर क्या है, सही हो जाएंगे। इस बात को भी आपको यहां पर ध्यान रखना होगा, इस पॉइंट को भी आपको कवर करना होगा, ठीक है बेटा।
दीपेश सर का लाडला कह रहा है सी को लॉक कर दो, ठीक है कर दिया। स्पर्श मधु ने बोला है सी। यवित कुमार यस सर। रोशनी यादव कह रही हैं कि सर यूट्यूब पर भी मॉडर्न हिस्ट्री करवा क्लास करवाइए, फालतू लोग कहां से आ जाते हैं sir, timing please. Doubt adda, बेटा टाइमिंग देखो मैं ना मतलब मैं अब तुम्हें क्या बताऊं, टाइमिंग का मुझे ही पता नहीं रहता तो मैं कैसे बताऊंगा, तुम तो लेकिन बस सर्च कर लिए करो Deepesh sir, Deepesh D double E P S S sir से मिल जाएंगे आपको कहीं भी, ठीक है, सब जगह मिल जाते हैं। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें बेटा। अगला क्वेश्चन देखो क्या कहता है। देखो क्वेश्चन पर जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए फिर एक बार है। मैंने आपको बताया था बॉस, बॉस, ठीक है, batches of sure selection, batch start soon from third of July. तीन जुलाई से बैच जो है वो स्टार्ट हो रहे हैं। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बिहार, झारखंड, जितने भी राज्य हैं, नौ राज्यों के नए बैचेस हम लोग लॉन्च कर रहे हैं। पूरी टीम आपके सामने यहां पर उपस्थित है और इन सारी टीमों को आपने कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसको आप ना जानते हो, किसी परिचय के मोहताज नहीं है। ये सारे के सारे फैकल्टीज आपको पढ़ाते हैं और इस बार नए अपडेशन के साथ में जो बैच है स्टडी प्लान है उसका अपडेट किया है। तो आप लोग adda247 की ऐप या फिर जो वेबसाइट है वहां पर जरूर जाएं और एक बार इस बैच के बारे में पता करें कि ये वास्तव में चीज है क्या, ठीक है। उसके बाद में जब आप सेटिस्फाइड हो जाएं तो आपको वहां पर कोड यूज करना है Y five eight four, Y पांच सौ चौरासी। इस कोड को आप अप्लाई करना जिसमें आपको मिलेगा अठहत्तर परसेंट तक का डिस्काउंट और सबसे बड़ी बात दो साल की वैधता। तो जो लोग 2024 और 25 में देने वाले हैं ना, वो लोग जुड़ जाएं मेरे साथ में। आप लोग जानते हैं बीचों बीच, ठीक है, तो आप लोग मेरे साथ जुड़ जाएं और अपने सपनों को पूरा कर ले कि भाई अब तो क्रांति लिखनी होगी, 2024 में हमको एग्जाम जो है वो क्रैक करना ही करना है। बात क्लियर है, समझ में आ गई? चलें आगे। चलो अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात जो है वो आपसे क्या कहता है, सुनो जरा। होम रूल लीग, ओहो होम रूल 1915 की बात कर रहे थे भी अपन, और 1915 के बाद में क्या आ गया, अब 16 आ गया, ठीक है। होम रूल लीग के पतन के कारणों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है, विचार करना है, ठीक है। पहला क्या कह रहा है, प्रभावी संगठन का अभाव था, और दूसरा 1917-18 के दौरान सांप्रदायिक दंगे जो थे वो भी यहां पर देखे गए थे। तो अब आपको मुझे बताना है यहां पर, शानू राजपूत आप कौन से सब्जेक्ट पढ़ाते हो? शानू मैं बेसिकली जो मेरे सब्जेक्ट हैं कोर हिस्ट्री है, ठीक है, हिस्ट्री के साथ में मैं पॉलिटी पढ़ाता हूं और इंडियन ज्योग्राफी। एक बार पढ़ लोगे तो फिर कभी भूलोगे नहीं, गारंटी, गारंटी है। जिस भी सब्जेक्ट को आप पढ़ लोगे फिर कभी भूलोगे नहीं। यहां पर कुछ बच्चे हैं ऐसे जो मुझसे पहले ऑफलाइन में पढ़ चुके हैं, तो उन लोगों से आप पूछ सकते हैं, और पेड वाले भी कुछ हैं यहां पर, वो भी मुझसे पढ़ते ही हैं।
चलो बेटा ब्राह्मण आर्मी तुम्हारी छुट्टी। बेटा ये तुम्हारे लिए चैनल है ही नहीं, काम खत्म। भारती नीरज कश्यप कह रही है हमारा आंसर नहीं देखते, आओ जरा देखें तुम्हारा आंसर। अरे क्वेश्चन कहाँ गया? हाँ बेटा देखो होम रूल लीग की बात कर लेते हैं हम लोग इस बात, अच्छा इंग्लिश कोई बात नहीं, लो इंग्लिश ठीक है। होम रूल लीग की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो बेटा ध्यान रखना होम रूल लीग जो है वो भारत में प्रारंभ होता है कब? 1916 में, 1916 में ये प्रारंभ होता है। ये बात बिल्कुल सही है, इस बात को हम लोग जानते हैं। सर सोशल स्कीम नहीं पढ़ाएंगे, शिवम सक्सेना कह रहे हैं। सोशल स्कीम आएगी, पहले मॉडर्न हिस्ट्री खत्म कर ले शिवम, तुम बताओ, या फिर इसको स्किप कर दें, आप बताओगे वैसा कर देंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। बोलो क्या करें, इसको स्किप करके सोशल स्कीम पे चलें? बेटा ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है मुझे ऐसा लगता है, वो भी पढ़ाऊंगा, डरना किस बात का है, मैं हूं ना यहाँ पर। तुमने सेशन तो 200 पार किया नहीं है तुम लोग यार, मतलब <laughs> चलो ठीक है। 1916 में बेटा होम रूल आंदोलन जो है वो प्रारंभ होता है, और ये स्पेशली जहां से प्रारंभ होता है वो क्या होता है, तो आपको आंसर देना है स्पेशली एक तो ये कर्नाटक का बेलगाम हो जाएगा, कर्नाटक का बेलगाम और मद्रास का अडियार, ये दो जगह हैं, ठीक है। एक है आपका ऑल इंडिया और एक कौन कौन सा है, home rule league. Annie Besant और इसके साथ साथ में कौन है, बाल गंगाधर तिलक। ध्यान रखना एनी बेसेंट को कुछ टाइम के लिए क्या किया, गिरफ्तार किया गया था, पहली चीज। और बाल गंगाधर तिलक जो थे वो कहां चले गए थे, इंग्लैंड चले गए थे। क्यों? जो वैलेंटाइन शिरोल जो थे ना, वैलेंटाइन शिरोल, उन्होंने यहां पर जो बाल गंगाधर तिलक थे इनको क्या कह दिया था, भारतीय शांति का जनक कह, कह दिया था, यानी कि फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट कह दिया था। ऐसा सब कहने के कारण, इस प्रकार से यहां पर कहने के कारण बेटा आपको यहां पर ध्यान रखना है कि उनका जो, जो बोल सकते हैं कि जो प्रभाव जो था, लीडरशिप जो थी वो क्या हो गई थी, कमजोर हो गई थी। तो ये स्टेटमेंट भी यहां पर क्या सही है। And communal riots were witness during 1917, और दूसरा स्टेटमेंट भी यहां पर क्या है, सही है। इसीलिए बोथ वन एंड टू यानी कि सी जो है वो यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इस बात का भी आपको यहां पर क्या रखना है, ध्यान रखना है। इस बात का भी आपको यहां पर क्या रखना है बेटा, ध्यान रखना है। गलत तो नहीं हो जाएगा, सारी चीजें क्लियर है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना। अर्चना गौतम सर आप कमेंट नहीं देख रहे हैं, बेटा देख तो रहे हैं अर्चना, बताओ क्या कमेंट है। सर जी आशीष सर को बोलें दोनों लैंग्वेज में लाया करें पीपीटी प्लीज। ठीक है अर्चना, अच्छा ही है तो पता, हाँ ठीक है चलो। अच्छा ये बताओ यहां तक के क्वेश्चन समझ में आ गए ना, यहां तक के सारे क्वेश्चन समझ में आए कि नहीं आए, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट फटाफट से। और समझ में आ गए तो बेटा क्या करना होता है आपको, जल्दी से मुझे बताओ। अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं तो आपको क्या करना होता है पता है ना, और अब पता है तो फिर जल्दी से कर दो एक बारी। पहली बात तो ये, दूसरी बात एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो ये, कि जो क्वेश्चन हम लोग यहां पर सॉल्व कर रहे हैं, मैं अपनी तरफ से आपको यह कहना चाहता हूं कि आपने ये प्रश्न पहले कभी नहीं देखे होंगे, कभी नहीं देखे होंगे, ऐसी गारंटी मैं आपको दे रहा हूं। बोलो सही है कि नहीं है? सही बात बोल रहे हैं कि गलत बोल रहे हैं, ये आपको डिसाइड करना है अब, ठीक है, क्लियर है? चलो आ जाओ। दीप शिखा ने, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश, वेल डन। नीलम परिहार नहीं देखे सर, शाबाश। समृता मिश्रा, स्मृता मिश्रा, देवर्षि ठाकुर, मनोज भैया, ईपीएफओ में आएगा ये। चलो न्यू क्वेश्चन है सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश, वेल डन, बहुत बढ़िया। चलिए ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखो जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है बेटा, विचार करना है। कैसे करोगे विचार, जरा देखो। जोसेफ बेपिस्टा और मोहम्मद अली जिन्ना भी होम रूल आंदोलन के प्रमुख नेता थे। हालांकि अंत में दो होम रूल लीग जो थे वो शुरू की गई, एक बाल गंगाधर तिलक द्वारा और दूसरी एनी बेसेंट द्वारा। दोनों का उद्देश्य आक्रामक राजनीति की एक नई प्रवृत्ति को शुरू करना था। अब आपको मुझे बताना है कि इसमें से कौन से सही है, केवल एक, केवल दो या दोनों। जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से। Good morning Satyarthi Ranjan, Satyarthi Ranjan good morning, good morning. क्या नाम है? Sagarika Devma, Sagarika Devma, good morning, very good morning guys, very good morning. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे संसार में। और मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि जिस तरीके से हम लोग यहां मेहनत कर रहे हैं, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो आपको देखने को मिले एग्जाम में, ऐसी मेरी कोशिश है, ठीक है। चलो जरा देखो, हाँ, और कौन से चैनल पर चल रहा है क्लास? मनीषा त्रिपाठी पूछ रही है बेटा, adda247 IAS पे भी चल रहा है, बार बार पैरेलल चल रहा है वो, ठीक है। देखो जरा, तो जोसेफ बेपेस्टा और मोहम्मद अली जिन्ना, बेटा ध्यान रखना यहां पर मोहम्मद अली जिन्ना जो है ना, ये भी स्पेशली प्रारंभ में जो होम रूल लीग मूवमेंट जो था उससे जुड़े हुए थे, उससे ये भी क्या थे, इंक्लूड थे, यानी कि पहला स्टेटमेंट सही। और दूसरा तो फिर सबको पता ही है कि दूसरा तो क्या है, दूसरा तो एकदम सही है, दूसरा तो एकदम करेक्ट है, इसमें तो कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। इसीलिए बेटा यहां पर ध्यान रखना कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, C will be the right answer, C यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Both one and two will be the correct answer of this particular question, of this particular question. इस बात का भी आपको बेटा यहां पर क्या रखना है, ध्यान रखना है, ये आपसे गलत नहीं होना चाहिए, इसको अपने दिमाग में आप लोग बैठाए रखिएगा, ठीक है। बात क्लियर है, समझ में आ गई सबको बात? यस, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। तो करेक्ट आंसर जो है वो यहां पर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। इस बात को आप लोग ध्यान रखना, ठीक है, क्लियर। चलिए चलो शुभम पांडे कह रहे हैं कि सर आज के जो क्वेश्चन है वो बहुत ज्यादा सिंपल है। बेटा वो तो उनसे पूछो जिनके गलत हो रहे हैं, है ना, वो उनसे पूछो जिनके सवाल क्या हो रहे हैं, गलत हो रहे हैं, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, लेकिन अच्छी बात है, अच्छी बात है। सुनो जरा, अब ये बात आ रहा है भाई मॉन्टेग्यू बयान पर भारतीय नेताओं की आपत्ति थी, मॉन्टेग्यू की बात की गई है। अब देखो जरा इसको क्या बोलेंगे बेटा, इसको हम बोलेंगे पहले मॉन्टेग्यू डिक्लेरेशन, मॉन्टेग्यू डिक्लेरेशन इसको बोला जाएगा। इसके साथ साथ में इसको बेटा क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम यहां पर अगस्त डिक्लेरेशन। क्या बोलते हैं बेटा, अगस्त डिक्लेरेशन बोलते हैं। अब ध्यान रखना, यह बात आपको ध्यान रखना होगा कि मॉन्टेग्यू डिक्लेरेशन या जो अगस्त डिक्लेरेशन है ये 1917 का है, 1917 का है, इस बात को आपको ध्यान रखना है, 1917 का है, ठीक है। अच्छा ये आया क्यों था, क्योंकि भारतीय जो थे वो 1909 के अधिनियम से क्या थे, खुश नहीं थे, सेटिस्फाइड नहीं थे, इस बात को आपको ध्यान रखना है। वो 1909 का जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म जो था वो उससे सेटिस्फाइड नहीं थे। तो यहां पर जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है जिनका नाम क्या है, लॉर्ड मॉर्ले, ठीक है, लॉर्ड मॉर्ले जो है उन्होंने यहां पर क्या किया, उन्होंने यहां पर एक डिक्लेरेशन दिया कि भाई हम ना अब भारत में एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो है उसकी स्थापना करना चाहते हैं, यानी एक, एक जिम्मेदार सरकार जो है ना उसकी स्थापना हम करना चाहते हैं, ऐसा उनके द्वारा वहां पर कहा गया। और उसी कहने को क्या बोला गया, अगस्त डिक्लेरेशन बोला गया है। और उन्होंने वो ये बोला कि हम इसके बाद में भारत में क्या करेंगे, संवैधानिक सुधार करेंगे। लेकिन जब यहां पर जब भारतीयों की बात आती है तो वो भी क्या करते हैं, वो भी इसका विरोध करना क्या कर देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं। अब विरोध करना क्यों स्टार्ट करते हैं, उसके कारण की बात करते हैं। पहला क्या कह रहा है, no specific time frame was given, पहला स्टेटमेंट। और दूसरा, the government alone was to decide the nature and the timing of the advance towards a responsible government and the Indians were resentful that the British would decide what was good and what was bad for Indians. अब ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अब इस क्वेश्चन को आप लोग ध्यान रखना कि भारतीयों के विरोध करने की सबसे बड़ी वजह ही यहां पर क्या थी। जैसे मान लीजिए मैं आपसे कह दूं, मैं आपसे कह दूं कि सुनो मैं आपको पूरी मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, मैं आपको पूरी मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, लेकिन ये नहीं बताऊंगा मैं कब पढ़ाऊंगा। तो आप लोग को लगेगा ना यार बताओ तो पहले कब पढ़ाओगे, बोल तो दिया आपने पढ़ाओगे, लेकिन पढ़ाओगे कब। ये बात भारतीयों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। स्पेसिफिक टाइम जो था वो यहां पर नहीं दिया गया था। पहली बात तो बेटा इसको आपको ध्यान रखना है, पहली चीज तो ये।
दूसरी बात, ये सरकार कैसे डिसाइड कर सकती है कि क्या भारतीयों के लिए अच्छा है और क्या भारतीयों के लिए बुरा है? भाई ये अधिकार तो भारतीयों के पास में होना चाहिए ना, हम अपना अच्छा अपना बुरा हम डिसाइड करेंगे ना। Who the hell are you, आप कौन है यहां पर? इसीलिए यहां पर जो मोंटेग्यू जो स्टेटमेंट था उसका यहां पर क्या किया गया था, उसको विरोध किया गया था, ठीक है, उसको ऑब्जेक्शन लाया गया था। और इसीलिए बेटा यहां पर राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, बोथ वन एंड टू, यानी कि एक और दो यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको यहां पर क्या रखना है, ध्यान रखना है। गलत तो नहीं होगा ना, समझ में आ गया ना प्रश्न सबको, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, सबको समझ में आया ना बेटा, ईमानदारी से सबको समझ में आया ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना बिल्कुल भी? जल्दी से एक बार मुझे बताओ फटाफट से, पॉइंट तो क्लियर है ना सबका? नहीं, जरूरी नहीं है अर्चना, कई बार मैं आप देखते हैं कि मैं इसको गलत भी कर देता हूं, केवल एक ही स्टेटमेंट मानता हूं, कई बार ऐसा हो जाता है, ठीक है, क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, आगे चले जरा अगले प्रश्न की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा जो है वो यहां पर करते हैं अपन लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है बेटा, विचार करना है, ठीक है। वर्कर्स एंड पीजेंट्स पार्टी की एक राजनीतिक पार्टी थी जिसने 1925 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अंदर काम किया था। पार्टी के संस्थापक नेता बी आर अंबेडकर थे और संस्थापक घोषणा पत्र पर काजी नजरुल इस्लाम द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। ये आपको आंसर देना है। अब आप मुझे बताइए कि इसमें से राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, what will be the correct answer of this particular question, जल्दी से मुझे बताओ। तो मैंने आपको पहले बोल दिया है, जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए पहले टेलीग्राम को ज्वाइन करो आप लोग, दीपेश सर सर्च करके। और जितने भी लोग जुड़े हुए हैं मेरे साथ में यार, नंबर जो है ना डिक्रीज हो रहे हैं, देखो मेरा मोरल डाउन हो जाएगा ना तो फिर क्लास में एंजॉय नहीं आएगा। अभी आपने देखा ना, जैसे जैसे नंबर बढ़ते जाएंगे जो मोटिवेशन है वो इंक्रीज होता जाएगा, समझ रहे हो? तो बढ़ाते जाओ नंबर यार, रोकना नहीं है इस बात को बिल्कुल भी, ठीक है। बात क्लियर है? सोनल पांडे बहुत बहुत thank you sir, good morning, good morning, good morning. Satyarthi Ranjan, very good morning guys, very good morning, ठीक है। पीडीएफ चाहिए तो आप लोग कहां पर आ जाओ, दीपेश सर के पास, ठीक है, टेलीग्राम पर आओ जरा। इंग्लिश वाले बच्चे देख लो भाई, इंग्लिश वाले, इंग्लिश वाले देख लो जल्दी से, इंग्लिश वाले बच्चे देख के बताओ इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, what will be the correct answer of this particular question, जल्दी से बोलो। अरे यार ये क्या चल रहा है यहाँ पे, एक मिनट, आप ठीक है। Good morning Aditya Dikshit, good morning. ठीक है, सुनो जरा मेरी बात को। The Workers and Peasant Party was a political party in India which worked inside the Indian National Congress in 1925। पहला स्टेटमेंट सही है, बिल्कुल बात सही है, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। दूसरा देखो जरा, ठीक है, दूसरा देखो जरा, the founding leader of the party B R Ambedkar, ये गलत हो जाएगा भाई, बी आर अंबेडकर जो है वो यहां पर नहीं है। इसके स्थापना में बेटा आपको किसका नाम आएगा, काजी नजरुल इस्लाम। काजी नजरुल इस्लाम जो है उनके द्वारा इसके संस्थापक सदस्यों में थे। तो दूसरा स्टेटमेंट यहां पर क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट यहां पर क्या हो गया, गलत हो गया। And the founding manifesto was signed by the Kazi Nazrul Islam. तीसरा यहां पर क्या है, सही है, यानी कि पहला और तीसरा सही, दूसरा क्या हो गया, गलत। और इसीलिए इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, C will be the right answer, C यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। काजी नजरुल इस्लाम के द्वारा ही अग्नि वीणा का नाम आपने सुना होगा, अग्नि वीणा, ठीक है, बहुत फेमस है काजी नजरुल इस्लाम। तो आपको ध्यान रखना है, the Workers and Peasant Party which was established by Kazi Nazrul Islam is the year, in the year 1925, 1925 में इसकी क्या की गई थी बेटा, स्थापना की गई थी। इस पॉइंट को आपको ध्यान रखना है, इसको गलत मत कर देना, इसको छोड़ मत देना। समझ में आ गई बात, समझ में आ गई ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? आगे चले। सर आपने एडिटिंग की है इसमें अभी, you don't know who am I, the Deepesh Kaushik, the Deepesh Kaushik. और द कब लगाते हैं? द हम तभी लगाते हैं जब दुनिया में एक ही चीज होती है, एकम एवं अद्वितीयम, the sun, the moon, the earth, the Deepesh Kaushik. ठीक है, चलो आगे देखो जरा। इन ऐतिहासिक घटनाओं को ओहो आरंभ से शुरू करके सही क्रम में व्यवस्थित करो। अब यार इसको भी क्या समझाएं, ये तो करा दिया यार मैंने पहले भी, नहीं ये तो हो गया ना 3 4 1 2। हाँ यार इसको कैंसिल करते हैं, इसको करेंगे कैंसिल, ये कैंसिल है भाई, डी इसका राइट आंसर है, डी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, इसको तो कर चुके अपन। चलो अगला क्वेश्चन देखो, अरेंज द हिस्टोरिकल इवेंट। अरे भाई अच्छा हाँ ये अलग है क्या, मॉर्लेमेंटो, अरे ये वही है। आगे देखो, खुदीराम बोस के बारे में, खुदीराम बोस के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, ये आपको यहां पर बताना है। तो जल्दी से मुझे बताओ इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। अरे कोई बात नहीं शुभम यार, कोई बात नहीं, अभी तुमसे बोले थे ना, तू है तो मुझे क्या चाहिए, तू है तो फिर मुझे क्या चाहिए, बस तुम हो ना मेरे लिए, तुम काफी हो। आओ, खुदीराम बोस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है, विचार करना है। वह फांसी पर लटकाए जाने वाले सबसे उम्रदराज स्वतंत्रता सेनानियों में से एक थे और वे अनुशीलन समिति के क्या थे, सदस्य थे। इस बात को आपको ध्यान रखना है। केवल एक दे, केवल दो, एक और दो, इनमें से कोई भी नहीं, ये आपको यहां पर बताना है। ठीक है बेटा, जल्दी से मुझे फटाफट से आंसर दे दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। What will be the right answer, जल्दी से मुझे बताओ इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। <clears throat> राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? <clears throat> चलें, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। तो बेटा यहां पर जो भी लोग मेरे साथ में जुड़े हुए हैं उन सबका राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा यहां पर ओनली टू। क्या हो जाएगा, ओनली टू यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है बेटा। और ये he was the one of the oldest नहीं है भाई साहब, यंगेस्ट है ये। क्या हो जाएगा, यंगेस्ट है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और वो तारीख जो है वो उसको हम इतिहास से मिटा नहीं सकते। तारीख है 11 अगस्त 1908। 11 अगस्त 1908 को सुबह तड़के ही इनको क्या दे दी गई थी, फांसी दे दी गई थी। इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। तो केवल बी जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस पॉइंट को आपको यहां पर आंसर देना है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए, तो जल्दी से इसे देखो और मुझे आंसर दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। What will be the correct answer of this particular question, जल्दी से एक बार मुझे बता दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। भारतीय प्रेस अधिनियम, सूरत कांग्रेस, असहयोग आंदोलन, रोलेट एक्ट। चलो भाई जल्दी से मुझे बताओ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। ये हिंदी मीडियम वालों के लिए है, ये हिंदी मीडियम वालों के लिए है। और अब हम चलेंगे कहां पर, अब हम चलेंगे यहां पर इंग्लिश मीडियम वालों के लिए। तो जल्दी से एक बार देख लो और मुझे आंसर दे दो कि इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा। अच्छा एक काम करेंगे, सुनो, क्लास के बाद में ना एक अपन एक वो बना लेंगे, क्या बोलते हैं उसको, टाइमलाइन। आप अठारह सौ सत्तावन से 1857 से लेके 1947 तक की एक टाइमलाइन बना लेंगे पूरी कि भाई इस साल में क्या हुआ था, इस साल में क्या हुआ था, इस साल इस साल में क्या हुआ था। तो एक पूरी कहानी जो है ना वो आपकी बनी रहेगी, एक पूरा कवर अप जो है वो आपका बना रहेगा। ठीक है, इस बात को आप लोग ध्यान रखना। ठीक है, बात क्लियर है? चलें आगे। सब लोग बी बोल रहे हैं भाई, सब लोग क्या बोल रहे हैं, बी बोल रहे हैं, लेकिन नेहा कुमारी ने डी बोला है। नेहा कुमारी ने क्या बोला है, डी बोला है। जरा देखें तो, पासिंग ऑफ रोलेट एक्ट 1919, Launch of non cooperation 1920, Surat split 1907, passing of press act 1910, 1910। ठीक है, तो सबसे पहले बेटा क्या आएगा? दो। सबसे पहले आएगा दो, उसके बाद में एक आएगा एक, उसके बाद में आएगा चार, उसके बाद में आएगा तीन। दो एक चार तीन, दो एक चार तीन। सी राइट आंसर होगा भाई यहां पर सी। जितने भी लोग सी वाले हैं उनका राइट आंसर होगा यहां पर। सी वाले बिल्कुल सही है। सर आप तो अंतर्यामी है क्योंकि आप हम सबके मन की बात समझ लेते हैं। <laughs> बिल्कुल ठीक है, क्लियर। तो जितने भी सी वाले थे ना, सी वाले, उन सब का आंसर सही है। बाकी जितने भी ए बी डी थे, ए बी डी, वो सारे के सारे क्या है, गलत है। ठीक है, ध्यान रखना। मैं नहीं दिख रही क्या सर? अंजलि कुमारी दिख रही हो? अंजलि तुम मुझे दिख रही हो, दिख रही हो तुम मुझे। टेलीग्राम पर जुड़ गए हो ना सारे? टेलीग्राम पर सारे जुड़ गए हो ना? कोई बचा तो नहीं है इसमें से कोई भी अभी? नहीं तो फिर बोलोगे सर पीडीएफ नहीं मिली। सारे लोग टेलीग्राम पर जुड़ गए हो ना, सारे के सारे? कोई छूटा तो नहीं है कोई भी, एक भी सिंगल व्यक्ति भी? चलो अगले क्वेश्चन की बात करो। शुभम पांडे कह रहे हैं मेरा सही था, बहुत बढ़िया बेटा, शाबाश। टेलीग्राम आईडी बताइए सर। दीपेश सर नाम है बेटा हमारा। चलो आगे देखो जरा, निम्नलिखित कथनों पर बेटा आपको क्या करना है, विचार करना है। निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है बेटा, विचार करना है। उन्होंने 1904 में नेटाल में फिनिक्स फॉर्म की स्थापना की। 1906 में पंजीकरण प्रमाण पत्रों के विरुद्ध सत्याग्रह चलाया और टॉलस्टॉय फॉर्म की स्थापना 1910 में हुई थी। तो पहले तो मुझे यह बताओ कि यह किसके बारे में बात चल रही है। पहले तो मुझे यह बताओ कि यह किसके बारे में बात चल रही है, और दूसरी बात यह कि क्या यह सही है सारे। जल्दी से मुझे बता दो फटाफट से, जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ। यादव ब्रांड बोल रहे हैं सी, नीरज कुमार ने बोला है गांधी जी, शिवम पांडे ने बोला है डी, वर्षा चौहान का आंसर डी है। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो आओ जरा मेरे साथ जुड़ो मेरे साथ में। ठीक है, सुनो सुनो तो बेटा ध्यान रखना इनसे सारी की सारी बातें बिल्कुल सही है, ये गांधी जी के सही। अरे ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, क्यों हुआ, मैं ना जानूं। अरे भाई डिस्कार्ड किया इसको अपन ने। इसके बाद में हम्म, सही है ना, हम्म, ठीक है। देखो, ही हैड हम्म, ठीक है। So he had set up the Phoenix Farm in the year 1904 in Natal, Satyagraha against registration certificates in 1906 and the Tolstoy Farm was founded in 1910। ठीक है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, सुनो जरा, जब हम बात करते हैं यहां पर फिनिक्स फॉर्म की, तो बात बिल्कुल सही है कि 1904 में गांधी जी की इसकी स्थापना की थी गांधी जी के द्वारा। रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट क्या था, यहां पर जितने भी भारतीय थे उनके वहां पर क्या था कि एक्ट आया था अफ्रीका में। क्या था वो एक्ट कि आपको हमेशा अपने साथ में जो आपका पास रजिस्ट्रेशन है ना, वो आपको हमेशा अपने पास में रखना होगा, हमेशा अपने पास में उसको इंक्लूड करना होगा, ऐसा एक एक्ट आया था। उसके खिलाफ यहां पर गांधी जी ने क्या किया था, सत्याग्रह प्रारंभ किया था। और कब किया था, 1906। बेटा ध्यान रखना, गांधी, अगर मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि गांधी जी ने सबसे पहले सत्याग्रह शब्द कहां प्रयोग किया था, तो वो अफ्रीका में किया था 1906 में, इसी रजिस्ट्रेशन एक्ट के खिलाफ। तो इस पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। दूसरा, the Tolstoy Farm was founded in 1910, ये बात बिल्कुल सही है। और इसके बाद में साबरमती आश्रम की भी अगर चर्चा की जाए तो साबरमती आश्रम 1916, 1916, इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखना। तो यहां पर पहला सही, दूसरा सही और तीसरा सही, यानी कि करेक्ट आंसर जो है बेटा वो क्या हो जाएगा, D will be the correct answer. D जो है वो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। डी जो है वो यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई, जल्दी से मुझे बताओ। बात समझ में आई कि नहीं आई, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से। पॉइंट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, समझ में आ गया ना सबको? कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना किसी को भी? आगे चले क्या, आगे चले क्या, जल्दी बोल लो यार। चलो बोलो भाई। Who among the following freedom fighter oppose the Annie Besant ideas of launching home rule movement? Answer दो। हिंदी और इंग्लिश दोनों मैंने यहां पर शामिल कर रखे हैं। जल्दी से मुझे बताओ फटाफट से, क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा? सर डिस्प्ले ब्लर है सर। हाँ महात्मा गांधी, अच्छा, ओहो, जल्दी से बोलो फटाफट से। और सुनो, यहाँ वाले बच्चे ना सब इस पे आ जाओ, इस पे लिंक पे, इस पे क्लिक करो सारे लोग। ये जो लिंक मैंने पोस्ट की है दूसरे वाले ग्रुप पे, आप लोग यही रहना, IAS पीसीएस वाले यही रहेंगे, जो IAS वाले हैं उनको बोल रहा हूं केवल, नहीं तो पता चले यहां से वहां चले जाते हैं, वहां से यहां आ जा रहे हैं। आप लोग यहीं रुकिए, ठीक है। जल्दी से बोलो फटाफट से। <clears throat> चलो चलो जरा देखो बेटा, जब भी हम यहां पर बात करते हैं स्पेशली आपसे जो पूछा जाएगा तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, गोपाल कृष्ण गोखले। इस पॉइंट का आपको ध्यान रखना है, यहां से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है, तो आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, ठीक है ना। तो अरविंद घोष की बात करें यहां पर, ना इसके साथ साथ में आप महात्मा गांधी की बात करें, गोपाल कृष्ण गोखले जो है स्पेशली आपको यहां पर ध्यान रखना है, क्योंकि गोपाल कृष्ण गोखले जो है वो स्पेशली एक बोल सकते हैं कि मॉडरेट है, ठीक है, क्या है वो, मॉडरेट है। और यहां पर जो आपका होम रूल है इसकी प्रतिक्रिया कैसी है, इसकी आक्रमणकारी प्रतिक्रिया है, कैसी है, आक्रमणकारी, ठीक है। इसीलिए यहां पर क्या किया गया था, उसको विरोध किया गया था, उसका क्या किया गया था, विरोध किया गया था। इसीलिए आपको यहां पर राइट आंसर क्या देना है, गोपाल कृष्ण गोखले। यहां पर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा आपको मतलब क्वेश्चन को समझना चाहिए था, ठीक है, थोड़ा सा ना अगर मान लीजिए आप क्वेश्चन को समझते तो समझने के बाद में आपको यहां पर क्या हो जाता, आपको यहां पर आंसर मिल जाता। बाल गंगाधर तिलक ने तो इसको स्टार्ट ही किया है, और होम रूल लीग की जो आइडियोलॉजी वो कैसी है, आक्रमणकारी है, और मॉडरेट क्या चाहते थे कि प्यार से बात की जाए। तो यहां पर विरोध कौन करेगा, गोपाल कृष्ण गोखले करेंगे, ना कि बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का। बात क्लियर है? नेहा कुमारी बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, शाबाश, वेल डन, ठीक है, शाबाश, बहुत बढ़िया नेहा, शाबाश। चलिए आगे देखें जरा, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। लो भाई, तो इंतजार की घड़ियां जो थी वो हुई समाप्त, और मॉडर्न हिस्ट्री के बहुत सारे प्रश्न जो थे वो हम लोगों ने यहां पर सॉल्व किए। तो आप मुझे बताइए अब फाइनली जितने भी प्रश्न हमने यहां पर सॉल्व किए, लगातार सवा दो घंटे से, लगातार सवा दो घंटे से हम लोग यहां पर लगे हुए हैं इस क्लास के लिए, मतलब जितने भी क्वेश्चंस हम लोगों ने यहां पर टाइप किए, जो भी मैंने डिजाइन किया, जितने भी क्वेश्चन बनाया, तो अब आप बता सकते हैं कि इन क्वेश्चंस की क्वालिटी जो थी, उनका स्टैंडर्ड जो था वो कैसा था, अच्छा लगा, समझ में आया, सेशन शानदार था, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आई, सारी चीज़ों के कंसेप्ट आपको एकदम से क्लियर हुए, यस और नो, ये बात मुझे ज़रूर बताइएगा। और उसके बाद में अब जो लड़ाई है हमारी वो कौन सी है, अब है हमारी लड़ाई यहाँ पर सोशल सिक्योरिटी के साथ में, यानी कि हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं अब सामाजिक सुरक्षा के बारे में। किसके बारे में? सामाजिक सुरक्षा के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं, ठीक है, क्लियर है?
शिवम सक्सेना कह रहे हैं होम रूल बता दीजिए। Brilliant session as always. बेटा ध्यान रखना, आप जितने भी लोग हैं ना मेरे साथ में, आप सब लोगों को क्लास के बाद में ऑफलाइन कमेंट जरूर करना है यार, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और अगली जब मेरी क्लास होगी तो बाकायदा आप सबका जो कमेंट है इस स्क्रीन पर भी मैं दिखाऊंगा। तो आप जितने भी लोग मेरे साथ में यहाँ पर अभी 178 लोग हैं, 178 लोग हैं, 200 तो तुमने कराए नहीं, अभी भी 200 करा दो, अभी भी टाइम है, ठीक है। तो 178 कमेंट जो है वो दिखना चाहिए मुझे, क्योंकि हार्डवर्क कम से कम कुछ ना कुछ तो आपसे मांगेगा ही मांगेगा, ठीक है। सो आप सारे लोग ऑफलाइन जब ये वीडियो बंद हो जाए तो ऑफलाइन कमेंट करके जरूर बताएं कि ये सेशन आपको कैसा लगा विद my name, ठीक है। चलो अब चलते हैं हम अपने अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक जो है वो हमारा क्या कहता है वो सुनो जरा, ठीक है। Control C and control V का यूज ना हुआ sir, really the anti questions, thank you, thank you so much sir. Timeline बताइए, 200 हो जाएंगे मिस्टर रिस्पेक्ट। आओ जरा देखो, Deepesh sir, Deepesh sir, Deepesh sir, D double E P E S H S I R, simple सी बात है, सर्च कर लो। टोटल 22 लोग और बचे हैं, 18 लोग बचे, अब 18 लोग बचे हैं, फटाफट से एक बार शेयर करो जल्दी से सारे लोग, ठीक है, आ जाओ। सो गाइज अब हम लोग बात करने वाले यहां पर सोशल सिक्योरिटी के बारे में, यानी कि हम लोग बात करने वाले यहां पर सामाजिक सुरक्षा के बारे में, ठीक है। सामाजिक सुरक्षा की जब हम यहां पर चर्चा करते हैं तो सबसे पहली बात तो ये दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। पहला जो शब्द है वो कौन सा है, वो है सामाजिक, और दूसरा जो है वो क्या है, सुरक्षा। तो यहां पर हमको यह जानना होगा, केवल दीपेश सर वाला, आइए संस्कृति केवल दीपेश सर, ठीक है। तो बेटा ध्यान रखना, अब यहां पर मेरे पॉइंट को समझने की कोशिश करना कि जो सोशल सिक्योरिटी है, ये दो पॉइंट आपको यहां पर सुनने होंगे। और पहला क्या है, पहला है आपका सोशल और दूसरी क्या है, सिक्योरिटी। सोशल का मतलब क्या होता है, सामाजिक, और सिक्योरिटी का मतलब होता है सुरक्षा। तो इन पहले तो इन दोनों वर्डों की मीनिंग हमको यहां पर पता पड़ना पड़ेगा, ठीक है। घर के सारे फोन आज ऑन कर दो, हाँ भाई, घर के जितने फोन है ना आज वो ओपन कर दो। और ये नंबर, अच्छा मैं अपना भी ओपन कर लेता हूं, चलो एक नंबर तो मैं ही बढ़ा लूंगा अपना, ठीक है, रुको जरा, एक मैं भी अपना बढ़ा लेता हूं, आप लोग भी अपने सारे ओपन कर लीजिए आज, ठीक है ना। चलो भाई ठीक है, मेरा भी ओपन हो गया, मैंने ओपन कर दिया, तो आप सारे लोग भी अपने घर के फोन ओपन कर दीजिए और 200 क्रॉस करेंगे अपन लोग आज, ठीक है। सुनो, तो अब आप देखें, सबसे पहली बात तो समाज का क्या मतलब होता है, ठीक है। समाज का क्या मतलब होता है पहले तो ये सुनो। समाज का मतलब हमारे आसपास का जो वातावरण है, हमारे आसपास के जो रहने वाले लोग हैं, उन सबको मिलकर क्या बनता है, समाज बनता है। और व्यक्ति ही क्या है समाज का, मैं बोल सकता हूं कि उसको धीरे धीरे करके व्यक्ति जुड़ते हैं, लोग मिलते हैं, घर बनते हैं, परिवार बनता है, और परिवार के बाद में समाज बनता है, ठीक है।
दूसरी बात अब यहां पर क्या है, दूसरी बात है यहां पर सिक्योरिटी। सिक्योरिटी का मतलब क्या होता है? सिक्योरिटी का मतलब होता है सुरक्षा। सुरक्षा किस बात की? सुरक्षा आपके रोजगार की, सुरक्षा आपके भोजन की, सुरक्षा आपके भविष्य की, सुरक्षा आपके रहने की, वो सारी आवश्यकताएं जो आपके मूलभूत हैं उन सबको ही यहां पर सुरक्षा प्रदान करना ही क्या कहलाता है, उसी को हम यहां पर सामाजिक सुरक्षा कहते हैं। ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है, ऐसा मुझे लगता होगा। इस पॉइंट को आप लोग को यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। पहली बात तो ये। दूसरी महत्वपूर्ण बात, क्या सोशल सिक्योरिटी को लेकर भारत में अभी तक कोई प्रयास किए गए हैं? जी हां, अंग्रेजों के जमाने से फ्रॉम 1920 सिंस 1927 हम लोग देखते हैं कि बहुत सारी कमेटी जो थी बनी, उसके बाद में यहां पर सुधार भी किए गए और आज के टाइम पर भी हम लोग देखते हैं कि बहुत सारी स्कीम्स जो हैं उनको यहां पर क्या किया गया, उनको यहां पर लॉन्च किया गया है। इस बात को भी आप लोग जानते हैं, इस बात को भी आप लोग समझते हैं। हाँ, अमल कुमार वर्मा, दोनों पर एक ही क्लास है। तुम बेटा यहां क्यों आ गए, तुम तो वहां थे ना, अबे तुम लोग घूम रहे हो। अच्छा पता है, कुछ लोग ऐसे मस्ती करने चले जा रहे हैं कि चलो आओ उधर आके देखते हैं क्या चल रहा है उधर, और ये पता नहीं कि उधर भी मैं ही हूं, यहां भी होगा वहां भी होगा, अब तो सारे जहां में होगा क्या? कमेंट करके बताओ, कमेंट करके बताओ क्या, ठीक है। तो वहां पर उस समाज को, उसको एम्पावर करने के लिए, उसको सशक्त करने के लिए सरकार के द्वारा क्या की जाती है, सरकार के द्वारा कुछ स्कीम्स जो हैं उनको इंट्रोड्यूस किया जाता है और उन्हीं स्कीम्स के बारे में हम लोग यहां पर चर्चा करने वाले हैं, उन्हीं के बारे में हम लोग क्या कर रहे हैं यहां पर डिस्कशन करने वाले हैं। इस पॉइंट को आपको भी यहां पर क्या रखना है, ध्यान रखना है, ठीक है, क्लियर। चलो आगे देखो जरा, ठीक है। सो सुनो, हाँ भाई, उसको प्रारंभ करने से पहले आप लोग ध्यान रखें, प्रारंभ बैच जो है वो आप लोग ज्वाइन करना है आपको। 19 जुलाई से बैच लॉन्च हो रहा है, सारे एजुकेटर्स आपके सामने हैं और आप लोग इस बात को भी जानते हैं कि किसी भी कोर्स को परचेज करने के टाइम पर आपको जो कोड अप्लाई करना है वो कौन सा है, वो है यहाँ पर Y five eight four Y पांच सौ चौरासी। इसको आपको क्या करना है, ठीक है, क्लियर। तो बेटा ध्यान रखना यहां पर आप लोग, ठीक है, प्रारंभ बैच स्टार्ट हो रहा है एनसीईआरटी का, इस बात का आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब देखो जरा, तो हमारे पास में क्या है, हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं सोशल सिक्योरिटी के बारे में, ठीक है। सोशल सिक्योरिटी के बारे में हम लोग यहां पर चर्चा करने वाले हैं। तो अब इस सिक्योरिटी में क्या क्या इंक्लूड रहता है? हेल्थ रहती है, एजुकेशन रहता है, फूड रहता है, शेल्टर रहता है, ठीक है। मतलब अब बोल सकते हैं कि भाई जो व्यापारी वर्ग होता है उनकी सुविधाओं की बात होती है, और इसके साथ साथ में बेटा जो मजदूरी नीति होती है वो, जो लेबर पॉलिसीज जो होती है वो, और इसके साथ साथ में सोशल सिक्योरिटी, ये सारे के सारे महत्वपूर्ण पॉइंट जो हैं, ये सारे के सारे टॉपिक जो हैं वो आपको यहां पर, यहां पर क्या करना है, डिस्कशन करना है, ठीक है। क्लियर है बात, क्लियर है, समझ में आ गया आपको। अब हो सकता है कि जब आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं, जब आप संघ लोक सेवा आयोग की तैयारी करते हैं या जब आप राज्य लोक सेवा आयोग की तैयारी करते हैं, तो वहां पर आपसे यह पूछता है कि सामाजिक सुरक्षा को लागू करने के लिए क्या-क्या प्रयास किए जाने चाहिए, या अगर हम बात करें सामाजिक सुरक्षा को प्राप्त करने में या प्रदान करने में क्या-क्या समस्याओं का सामना करना पड़ता है, उनका आप कैसे निराकरण करेंगे, ऐसे आपसे सवाल जो है वो मुख्य परीक्षा में यानी कि मेंस एग्जामिनेशन में आपसे क्या होता है, पूछा जाता है। इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है, यहां से भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो बन सकता है, ठीक है। तो आज उन्हीं सारी चर्चाओं के बारे में हम लोग यहां पर बात करेंगे। अगर मैं आपसे बात करूं यहां पर सोशल सिक्योरिटी मेजर्स की, और भारत में स्पेशली इंडिया के प्रोस्पेक्टिव से अगर यहां पर हम देखें, सो 1927 में एक स्वास्थ्य बीमा योजना तैयार करने पर भारत सरकार का ध्यान गया कि भाई एक जो इंश्योरेंस स्कीम जो होती है उसको हम यहां पर क्या करें, उसको लॉन्च करें। और इसी पर आप लोग ध्यान रखना है कि लेबर पर रॉयल कमीशन ने औद्योगिक श्रमिकों के लिए स्वास्थ्य बीमा की आवश्यकता पर भी जोर दिया। स्वास्थ्य बीमा की समस्या पर 1940, 41, 42 में श्रम मंत्रियों के सम्मेलन में चर्चा की गई थी। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो आपको यहां पर ध्यान रखना है। यहां से आपसे एग्जाम में जो है प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है और ये आपसे गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्लियर है? चलो अच्छा, इस चीज में भी मैंने यहां पर ध्यान रखा है कि जो हिंदी और इंग्लिश मीडियम है, जो हिंदी और इंग्लिश मीडियम है, उन दोनों को जो कंटेंट है वो मैं यहां पर उनको प्रोवाइड कर सकूं ताकि वो आराम से कम से कम इतना पढ़ के जाएं। और अगर इस पूरे सेशन में से अगर मान लीजिए पांच क्वेश्चन भी बन गए ना, तो बस यार मेरा तो बस काम बन गया। पांच क्वेश्चन भी अगर आपको टू द पॉइंट सीधे यहां से मिल गए तो बस मैं अपनी व्यवस्था जो है वो बन जाएगी। और मैं सच बता रहा हूं, पूरी टीम ने इतनी, इतने भयंकर एफर्ट लगाए ना इस बार भाई साहब इस ईपीएफओ के लिए कि अगर एग्जाम आ गया ना मन माफिक, you guys will rock. सच बता रहा हूं, आप ना मतलब उड़ा देने उस एग्जाम को, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। So in the year 1927, formulating a health insurance scheme received the attention of the government of India. The Royal Commission on the Labor also stressed the need for health insurance for industrial workers, and the problem of the health insurance was discussed in the Labor Minister Conference in the year 1940, 41 and 42. ठीक है, पॉइंट ध्यान रखना, ये आपसे गलत नहीं होना चाहिए।
ये आपसे गलत नहीं होना चाहिए, इस बात का विशेष रूप से आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है, क्लियर। गुड मॉर्निंग सर, हम भी आ गए। अबे तुम थे कहां पहले तो ये बताओ। K M Neelan good morning. Sustainable development भी कवर कर लीजिएगा। अच्छा ठीक है, ओके। अच्छा यहां भीड़ कम है, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो आगे देखो। तो वंस अगेन वीपी आदरकर समिति इन द ईयर 1943, एक कमेटी बनती है, कौन सी? वीपी आदरकर समिति 1943 में। समिति को औद्योगिक श्रमिकों के लिए अनिवार्य बीमा तैयार करने के लिए कार्य सौंपा गया था और आदरकर समिति ने 1944 में अनिवार्य योगदान सिद्धांतों पर आधारित सिफारिशों के साथ रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसमें श्रमिकों द्वारा योगदान स्लैब में उनकी कमाई पर निर्भर था। यानी कि यहां पर अब जो, जो बोल सकते हैं कि जो मजदूर वर्ग थे उनके लिए भी यहां पर क्या किया गया, उनके लिए इंश्योरेंस की, उनके लिए जो बीमा था उसकी चर्चा यहां पर बीपी आदरकर कमेटी के द्वारा 1943 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया। इस पॉइंट को भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। So BP Adarkar committee in the year 1943, इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रख लेना, ठीक है। आगे चले जरा नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। The government enacted the employees state insurance act, ठीक है, ESI, to set up employees state insurance corporation ESIC, ठीक है, and Employees Provident Fund Act 1952 was enacted to set up the Employees Provident Fund Commission, जिसकी आप तैयारी कर रहे हो ना, उसकी भी यहां पर क्या किया गया, बाकायदा इसका प्रावधान जो है वो यहां पर किया गया है। इस पॉइंट को भी आपको यहां पर ध्यान रखना है, ये आपसे गलत जो है वो नहीं होना है, ये आपसे छूटना नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे की बात करें, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, आगे देखो जरा, ठीक है। अगर हम बात करें भारत में सामाजिक सुरक्षा के उपाय के, यानी कि यहां पर कौन-कौन से बोल सकते हो कि उपाय जो है वो किए गए हैं, तो इसमें श्रमिक मुआवजा अधिनियम जैसी कुछ पिछली योजनाओं ने श्रमिकों और परिवारों को चोट लगने की स्थिति में लाभ प्राप्त करने के लिए मार्ग प्रशस्त किया है। अब मान लेते हैं कि एग्जाम्पल के लिए, जैसे आपने एक मूवी देखी होगी, राजेश खन्ना की मूवी थी, राजेश खन्ना की मूवी थी, मैं बहुत छोटा था तब देखता था उसको। राजेश खन्ना किसी फैक्ट्री में काम करते हैं और वो पूरे घर का हिसाब किताब चला रहे होते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि वहां पर उनका हाथ जो है वो गलती से या मान लो बात करते टाइम पर उस मशीन में चला जाता है और वो उस घर के केवल एक ही, केवल एक ही क्या थे, काम करने वाले थे। अब उनका हाथ जो होता है वो यहां पर क्या हो जाता है, कट जाता है। इस वजह से उनको क्या होता है, बहुत सारी आर्थिक समस्याओं का क्या होता है, बहुत सारी डाउट अड्डा, डाउट अड्डा, कमल कुमार तुम कहाँ थे बेटा? प्रीति, मैं लाइव क्लास नहीं ले पाती पर आपकी सारी क्लास देखती हूँ, you are great teacher, thank you so much. अब मेरी बात को समझो जरा, क्या बोल रहा था मैं, एक कमेंट आया था ऊपर, जरा देखें क्या था वो। हाँ, डाउट अड्डा, बेटा नाम तो पहले सही रख लो अपना, ये कैसा नाम होता है डाउट अड्डा? नाम सही रखो पहले, सबसे जो घर वालों ने नाम रखा है उस नाम को लेके यहाँ पर आते हैं, ऐसा थोड़ी करते हैं हम लोग। कुछ हमारे एथिक्स हैं, हम यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं भाई, अपने नाम के लोग नाम बनाने के लिए पगला रहे हैं इस टाइम पर। तुम देखो लगातार पसीना बहा रहे हैं लोग, लगातार तीन तीन घंटे तक, ताकि नाम बन जाए, और हम अपना नाम ही छुपा ले रहे हैं। अरे वाह, UPSC IAS with Happy Verma, देखो अवतार मूवी की बात यहां पर कर ली है, ठीक है बेटा, ध्यान रखना आप बात को। चलो ठीक है, तो अब यहां पर क्या होगा, जैसे मान लो कि उनके साथ में कुछ घटना होती है, कुछ प्रॉब्लम होती है, तो अब उनको क्या मिलेगा, उनको यहां पर पैसा मिल जाता है, श्रमिक मुआवजा अधिनियम 1923, ठीक है। इसके साथ साथ में मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 मातृत्व के दौरान 12 सप्ताह की मजदूरी और संवैधानिक छुट्टियों का प्रावधान करता है। अब जैसे मान लीजिए कि आप कोई भी महिला है और वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या मान लीजिए प्राइवेट एम्प्लॉय है, तो अगर मान लीजिए अब वो प्रेग्नेंट है, तो प्रेगनेंसी के टाइम पर उनकी सैलरी, छुट्टी तो छुट्टी तो ऑब्वियस सी बात लेनी पड़ेगी, तो प्रेगनेंसी के टाइम पर उनकी जो सैलरी है उसको नहीं काटा जाएगा। सैलरी के टाइम पर उनकी जो सैलरी है प्रेगनेंसी के टाइम पर उसको नहीं काटा जाएगा। और इसके साथ साथ में उनको कुछ छुट्टियां भी जो हैं वो भी यहां पर क्या की जाएंगी, कुछ छुट्टियां भी उनको क्या की जाएंगी, प्रदान की जाएंगी। इस बात का भी आपको यहां पर क्या रखना है, ध्यान रखना है। ये आपसे गलत जो है वो नहीं होना चाहिए। पॉइंट क्लियर है ना, सबको समझ में आ गया? तो ये दोनों पॉइंट आपको यहां पर क्या कर लेना है बेटा, टॉकर कर लेना है। Some earlier schemes like workman compensation act 1923, ठीक है, the maternity benefit act 1961 and the payment of gratuity act 1972 provide 15 day wages for each year of service to employee who have worked for 5 years or more in organization with 10 workers strength or more, ठीक है। तो यहाँ पर वो जो उपहार स्वरूप जो उनको प्रोविजन होते हैं वो भी यहाँ पर क्या किया जाता है, उनको यहाँ पर प्रदान किया जाता है। इस पॉइंट को आप लोग यहाँ पर ध्यान रखोगे। बात क्लियर है? कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अच्छा, दूसरी बात ये, आप लोग बहुत अच्छे बच्चे हैं। जैसे मैं कभी कभी क्या होता है मजाक में बोल देता हूं तो लोगों को बुरा लग जाता है, तो बेटा यहाँ पर बुरे लगने वाली कोई बात नहीं है। हाँ, आप लोग पढ़ते, जैसे मान लो डाउट अड्डा ने भी बोला था मुझसे कि sir really I salute your balance, कि आप कितने आसानी से, कितने प्यार से आप सब लोगों के आंसर, कमेंट आंसर कर रहे हैं। तो वो इसीलिए वो कामनेस मुझे दी है, वो आप लोगों ने ही दी है। आप लोगों की वजह से ही आज मैं यहां पर इस मंच पर उपस्थित हूं। आप लोगों का प्यार है, आप लोग की बात है।
ठीक है, क्लियर। चलिए अगले पॉइंट की बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की चर्चा यहां पर करते हैं। अगर हम देखें कि भारत में सामाजिक सुरक्षा के उपाय कौन कौन से हैं, तो देखो जरा, भारत की सामाजिक सुरक्षा योजना निम्नलिखित प्रकार के सामाजिक बीमा को कवर करती है। पहला पेंशन, दूसरा स्वास्थ्य बीमा और चिकित्सा लाभ, तीसरा विकलांगता लाभ, चौथा मातृत्व लाभ और पांचवा उपहार। ठीक है, ये पांच प्रकार के लाभ जो हैं ये स्पेशली सामाजिक बीमा यानी कि जो सोशल इंश्योरेंस जो होता है उसको कवर यहां पर किया जाता है। इस बात को आपको क्या रखना है, इस बात को आपको यहां पर ध्यान रखना है, इस बात को आप लोग यहां पर गलत नहीं करेंगे। ठीक है, पॉइंट क्लियर है। चलो आगे चले जरा। So India social security schemes cover the following types of social insurance. क्या क्या कवर करते हैं भाई? पेंशन कवर कर लेते हैं, अटल पेंशन योजना नाम सुने हो कि नहीं, जल्दी से मुझे बताओ। हेल्थ इंश्योरेंस आयुष्मान भारत योजना नाम सुने हो कि नहीं, जल्दी से मुझे बताओ। डिसेबिलिटी बेनिफिट जो वय वंदन योजना जो थी बुजुर्गों के लिए, मैटरनिटी बेनिफिट, ठीक है, और ग्रेजुएटी जो आपके पास में उपहार स्वरूप जो होते हैं उन सबको भी यहां पर क्या किया जाता है, उन सबको भी यहां पर शामिल किया जाता है। ठीक है, ठीक है, पॉइंट क्लियर है, सबको समझ में आ गया ना? इसमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। चलिए आगे देखें जरा, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। अब यहां पर कुछ स्कीम्स जो है मैंने उनको यहां पर मेंशन कर दिया है, कुछ स्कीम जो है उनको क्या कर दिया है बेटा, मेंशन कर दिया है। ठीक है, जैसे कि स्वैच्छिक और अंशदायी पेंशन योजना, ठीक है, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना की बात कर रहे हैं यहां पर। ठीक है, लाभार्थी की प्रवेश आयु के आधार पर मासिक अंशदान पचपन रुपए से दो सौ रुपए तक होता है और इस योजना के तहत लाभार्थी द्वारा मासिक 50 परसेंट अंशदान देय है और केंद्र सरकार द्वारा इसमें बराबर का योगदान दिया जाता है। 50 प्रतिशत आप दो, 50 प्रतिशत सरकार देगी। ठीक है, इस पॉइंट को आपको बेटा यहां पर ध्यान रखना है। चलो आगे देखें जरा। अब इसमें जितनी भी स्कीम्स हैं, इसमें जितनी भी स्कीम्स हैं उन सब स्कीम के साथ में मैंने उसकी पात्रता यानी कि उसकी एलिजिबिलिटी क्या है और वहां पर उसको क्या-क्या लाभ जो है वो मिलने वाला है, इस बात का आप लोग को यहां पर ध्यान रखना है। जैसे मान लीजिए हम बात करें यहां पर प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, ठीक है, तो भारत का नागरिक होना चाहिए, ये पात्रता पढ़ रहे हैं अपन लोग। ठीक है, असंगठित कामगार, फेरी वाले, कृषि संबंधी निर्माण, निर्माण स्तर पर काम करने वाले, ठीक है, यानी कि जो किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम नहीं कर रहे हैं उनकी चर्चा, उनकी बात यहां पर की जा रही है। ठीक है, एज ग्रुप क्या होना चाहिए, 18 से 40 वर्ष होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना होगा, यह पॉइंट आपको कवर करना होगा। ठीक है, क्लियर। और तीसरा, मासिक आय जो है वो पंद्रह हजार रुपए से कम हो और ईपीएफओ, ईएसआईसी या एनपीएस इसमें स्कीम का सदस्य नहीं होना चाहिए। वो जो व्यक्ति है उस पॉइंट पे आपको ध्यान रखना है कि यहां से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है, तो इसको भी आप लोग क्या कर लेंगे, इसको भी आप लोग यहां पर मेंशन कर लेंगे, इस बात का आप लोग विशेष रूप से यहां पर ध्यान रखेंगे।
ये गलत नहीं होना चाहिए आपसे, ठीक है। आगे चले जरा अगले पॉइंट की बात करें। अगले पॉइंट पे जाने से पहले एक बात बेटा फिर आपको बता दूं, <clears throat> बॉस बैच है। अच्छा, कभी-कभी ना आप लोगों के मन में एक ख्याल आता होगा, जैसे यूट्यूब पर आप लोग होते हो ना, यूट्यूब पे आप लोग देख रहे होते हो, तो यूट्यूब पे देखते ही देखते बढ़िया सा मन लगा होता है किसी गाने में, किसी सीरियल में, किसी मूवी में, और एकदम से जब से ब्रेक आ जाता है, अरे रब्बा, मतलब ये मानो कि ऐसी गुस्सा आती है ना कि क्या कर दूं मैं इसका। और वैसी तरीके से ये बॉस आ जाता है बीच में, लेकिन बॉस का आना जरूरी है। अगर बॉस नहीं आएगा तो फिर आप प्रशासनिक अधिकारी कैसे बनोगे। देखो बेटा एक सौ तिरासी हो गए, सत्रह और चाहिए। अगर सेवनटीन मोर कर दोगे तो मजा आ जाएगा यार, सत्रह और बढ़ा दो तो इसमें दो सौ का जो रिकॉर्ड है वो टूट जाएगा, ठीक है। फटाफट से जल्दी से कर दो एक बार शेयर, जल्दी से कर दो। Very good morning, very good morning, very good morning. चलो पहले एक काम करो, अभी ना तो कोई क्वेश्चन आगे पढ़ाऊंगा और ना कोई डाउट में बताऊंगा। सबसे पहले जब होगा वो होगा आप दो सौ पार। तो एक बार फटाफट से पहले तो सेशन को शेयर करो। सर अगर सेवेंटी प्लस हो गया है, हो गया तो बॉस बैच फ्री में सर की तरफ से। हाँ पीयूष वर्मा बिल्कुल फ्री में करा देंगे, मिलो तो कभी। चाहत श्रीवास्तव ने क्लास खत्म नहीं हुई है, हम इंतजार कर रहे हैं दो सौ होने का, और पाँच मिनट का ब्रेक भी है, लगातार ढाई घंटा हो चुका है, तो पाँच मिनट का थोड़ा सा मैंने ब्रेक लिया है, तब तक मैं दो सौ होने का इंतज़ार कर रहा हूँ। आइए संस्कृति सर, आपने मेरा गुड मॉर्निंग एक्सेप्ट नहीं किया, सॉरी कुछ काम था इसलिए टाइम से। ये देखो मतलब क्या क्वेश्चन आया है, मतलब भयंकर क्वेश्चन आया है। क्वेश्चन क्या आया कि सर आप वेजिटेरियन हैं या नॉन वेजिटेरियन हैं? <laughs> मैं शुद्ध शाकाहारी हूँ, प्योर वेजिटेरियन। चले जी हाँ स्पर्श, बिल्कुल।
चलें, चलो भाई, तो अब एक काम करते हैं, ये सेशन जो है वो रह गया है, तो इसको अपन क्या करेंगे सुनो, जो डेली मैराथन चलती है ना, डेली मैराथन जो चलती है, अब इसको उसमें कवर करेंगे, क्योंकि आशीष सर की क्लास भी अब स्टार्ट होगी, वो भी बेचारे वेट कर रहे हैं, मेरी वजह से उनका नुकसान नहीं होना चाहिए, उनके बच्चे, उनके जो स्टूडेंट है वो इंतज़ार कर रहे होंगे, ठीक है, ठीक है। तो ये बाकी सारे क्लास अभी बहुत सारी चीज़ें इसमें बाकी रह गई थी, ठीक है, तो ये आगे मैं कराऊंगा आपको, ठीक है। बाकी इस क्लास को आज यहीं रोक देते हैं अपन लोग, ठीक है, चलो ठीक है बेटा। तो किसी भी कोर्स को आप परचेज करें तो वहां पर कोड जो आपको यूज करना है वो है Y five eight four, Y पाँच सौ चौरासी, ठीक है, जिसमें आपको मिलेगा 78% तक का डिस्काउंट। एनसीईआरटी है, रॉब बैच है, परिणाम बैच है, बॉस बैच है, किसी को भी परचेज करें वाई फाइव एट फोर जो है वो आपको टाइप करना है। चलिए सो गाइज, यहां तक का सफर था मेरा हुआ आज पूरा, और बाकी सारी बातें करेंगे हम अगले सेशन में। टेलीग्राम पर आप लोग मेरे साथ जुड़ जाइएगा। ऑफलाइन कमेंट आप सबको जरूर करना है कि सेशन आपको कैसा लगा, कैसे थे क्वेश्चन, क्या था टीचिंग स्टाइल, वो सारी बातें आपको शेयर करनी है अब उस ऑफलाइन कमेंट में। और मैं इंतजार करूंगा आपके कमेंट्स का, क्योंकि अगली क्लास में उन कमेंट्स को यहां पर लेके आना, दुनिया को दिखाना है कि मैं इस क्लास में कितनी मेहनत करता हूं अपने अभ्यर्थियों के लिए, ताकि वो अपने सपनों को पूरा कर सके। और जब यूट्यूब पर यह हाल है तो फिर पेड में तो क्या होता होगा, ठीक है ना। तो यह आप लोगों से यहां पर कोशिश है कि आप सब लोग ऑफलाइन कमेंट करके जरूर बताएंगे कि ये क्लास आपको कैसी लगी, ठीक है। चलिए शीतल अब बंसल अभी टाइम नहीं है, अगली क्लास जब होगी तो उसमें मैं जरूर कराऊंगा, उसको जरूर करा दूंगा, ठीक है। चलिए ठीक है, तो जो लाइन मैं हमेशा आपसे बोलता हूं, हमेशा मैं आपसे एक लाइन बोलता हूं कि जब आंखों में अरमान लिया, जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, तो मुश्किल क्या और आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया, ठीक है। तो बस ये बात अपना मूल मंत्र बना लीजिए इसको जीवन का, और इसी तरीके से हम लोग लड़ते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे और अपने सपनों को पूरा करने के लिए आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। तो इसी बात के साथ में आज का सफर, आज का सेशन मैं करता हूं यही विदा, यही लेता हूं समाप्त, इसको करता हूं। आपके ऑफलाइन कमेंट का रहेगा मुझे इंतजार। Keep learning with me and stay tuned with us adda247 PCS family. मिलेंगे आपसे किसी नए सेशन में, तब तक के लिए thank you so much guys and thank you so much for love and support. इसी तरीके से अपना साथ, अपना प्यार, अपना विश्वास बनाए रखिएगा। जल्दी ही मैं किसी नए सेशन में आपके सामने फिर से उपस्थित होऊंगा। Thank you so much once again. Bharat माता की जय।
अच्छा गया नहीं हूँ, सुनो अभी ये यहाँ पर कुछ क्वेश्चन, आप क्लास कब होगी? शानू क्लास होगी, मतलब क्लास हमारी डेली चलती है मैराथन, तो उसमें मेरी क्लास रहती है शाम को चार से पाँच में, उसमें जुड़ जाना। जिन लोग को पीडीएफ अभी तक नहीं मिली है वो पीडीएफ पाने के लिए आप लोग जुड़ सकते हैं मेरे साथ में। दीपेश सर नाम का टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर आप ऐड हो जाइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ जो है वो अवेलेबल करा दूंगा, तो आप उसमें भी जुड़ सकते हैं मेरे साथ में, ठीक है। और कोई क्वेश्चन और कोई क्वेरी तो नहीं है किसी को भी, कोई समस्या कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अच्छा हाँ, एक बार चैट बॉक्स को लाल और कर दो यार, चलो एक बार फटाफट से चैट बॉक्स को लाल कर दो सारे लोग, ठीक है। तो ऑफलाइन कमेंट आप लोग जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि कैसा रहा ये सेशन, ठीक है। चलिए मिलता हूं आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much guys, Bharat माता की जय।